कैसी लगी टॉप ट्वेंटी करंट अफेयर्स की वीडियो जून के महीने की? अच्छी लगी ना? प्रीलिम्स की डेट आ चुकी है, बहुत इंपॉर्टेंट डेट आई है आपके लिए सेवनटीन्थ ऑफ नवंबर। इस डेट को याद रख लो, कमर कस लो, पूरी वॉर वाली सिचुएशन में आ जाओ, ठीक है। अच्छी तरीके से एग्जाम देना है और उस चीज़ को पूरा करने के लिए जो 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 चीज़ लगती है वो सारी चीज़ें अभी इन ढाई तीन महीने में आप पूरा कर लो, ठीक है। उसके बाद आपको पछतावा नहीं होना चाहिए कि आपने अच्छे से एग्ज़ाम नहीं दिया। मैंने आपको एक वीडियो कराई थी, बहुत इंपॉर्टेंट थी, जून के टॉप ट्वेंटी करंट अफेयर्स की वीडियो। आज उसी क्रम में उसको बीच में थोड़ा सा रोकते हुए मैं आपके लिए Economic Survey से related top twenty videos, top twenty questions का, ठीक है। ये हमारे bihar special का पार्ट है और बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट पार्ट है Economic Survey का, ठीक है। ये चीज़ है। नेक्स्ट चीज़, एक चीज़ मैं आपसे बात करना चाहता हूँ कि जो इकोनॉमी है इसमें बहुत सारे कीवर्ड्स होते हैं, ठीक है। बहुत सारे कीवर्ड्स, बिना कीवर्ड्स के इकोनॉमी को नहीं पढ़ा जा सकता। कीवर्ड्स पता होना चाहिए, स्टैटिक का पार्ट है। अभी मैं वो चीज़ कवर नहीं करा सकता, टाइम नहीं है, उसके लिए हम कभी और देख सकते हैं, ठीक है। और उसके लिए पहली बात तो आपको स्टैटिक का नॉलेज अच्छे से होना चाहिए, तो वो आपको पूरा ही पढ़ना पड़ेगा, स्टैटिक का पार्ट है। बट अभी हम लोग क्या करने वाले हैं, अभी हम लोग सीधा क्वेश्चन आंसर्स करेंगे। जो कीवर्ड आएंगे उसको मैं मान के चलूंगा कि आपको चीज़ें आती हैं, ठीक है। अगर मैंने थोड़ा बहुत इधर उधर डिफाइन कर दिया तो वो बात अलग है, नहीं तो मैं मान के चलूंगा कि कीवर्ड्स आपको आते हैं। सेकंड चीज़ क्या है, मैं जो आपको क्वेश्चंस कराऊंगा आपको देखना है कि क्वेश्चंस को अप्रोच कैसे करना है, आपको मेन चीज़ पे फोकस करना है। सेकंड, मैं अभी 20 क्वेश्चन करवाने वाला हूं, पर आपको जो इसमें ज्ञान है, जो नॉलेज है, अराउंड 40 क्वेश्चन तक कम मिलेगा, क्योंकि क्वेश्चंस के साथ साथ मैं कुछ ट्रेंड्स बताऊंगा आपको, ठीक है। जो Economic Survey में ग्राफ्स होते हैं उनके बारे में बताऊंगा, अलग-अलग चीज़ें बताऊंगा जो कि मैंने गवर्नमेंट वेबसाइट से उठाए हैं, ठीक है। वो चीज़ें बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के लिए। ट्रेंड से रिलेटेड क्वेश्चन आ जाए, ठीक है, कोई डेटा से रिलेटेड क्वेश्चन आ जाए तो कैसे अप्रोच करोगे आपको पता होना चाहिए, ठीक है। थर्ड इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि बहुत सारे बच्चे हैं, मैं जानता हूँ, जिनको अभी इकोनॉमी का ई भी नहीं पता, बहुत ही कम नॉलेज है, उन लोगों को भी डरने की जरूरत नहीं है। मैं कुछ ट्रिक्स बता रहा हूँ, ठीक है। वो काम आएगी, कितनी आएगी कितनी नहीं आएगी वो आप देखिएगा बाद में, पर अभी आपको देखना है कि अगर इस टाइप का क्वेश्चन आए तो उस क्वेश्चन में क्या करना है, ये कैसे सॉल्व होगा। ये आपके सेंसेस को यूज़ करके सॉल्व होगा। आपको पाँच पांचों सेंसेस अपने खुले रखने हैं, अच्छी तरीके से काम करते रहने चाहिए, तब इन क्वेश्चंस को आप कर पाएंगे, ठीक है। वीडियो को स्टार्ट करते हैं बिना टाइम वेस्ट करे। सारे टॉपिक्स, सारे जो क्वेश्चन हैं वो मैंने कहाँ से उठाए हैं, अपने 90 डेज प्लानर से उठाए हैं, जिसके बारे में ऑलरेडी मैं बता चुका हूँ, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट बुक है, बहुत सारे बच्चों को उस पर प्यार मिला है, बहुत सारे बच्चों ने कहा कि बहुत अच्छी बुक है क्योंकि वो हिंदी और इंग्लिश दोनों में ही अवेलेबल है। इससे फ़ायदा क्या होता है कि हिंदी वाले बच्चों को भी काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा मिल जाता है, सारा सोल्यूशन एक साथ होता है तो इधर उधर कहीं जाने की जरूरत नहीं पड़ती, ठीक है। क्वेश्चन को स्टार्ट करते हैं। As per Economic Survey Bihar 2023-2024, which sector had the highest share in gross value added of Bihar's economy in 2022-2023, ठीक है। Primary sector, secondary sector, tertiary sector, quaternary sector. अब इस वीडियो को पोस्ट करो और नीचे कमेंट में जवाब दो, उसके बाद मैं आंसर बताऊंगा, ठीक है। सही जवाब हो गलत जवाब हो मैटर नहीं करता, जवाब दो।
दे दिया। अब हम लोग देखते हैं as per economic survey Bihar 2023-24 which sector had the highest share in gross value added, gross value added of Bihar economy 2022-2023, ठीक है। तो क्या आएगा? टर्शरी सेक्टर। ये तो भाई बेसिक सी चीज़ है, जो टर्शरी सेक्टर है वो हमेशा इकोनॉमी में ज़्यादा कंट्रीब्यूट करती है, ये चीज़ आप ध्यान रख लो, ठीक है। बिहार के लेवल पे भी यही है और नेशनल लेवल पे भी यही है। क्वेश्चन आएगा कि बिहार की जगह अगर यूनियन लेवल कर दे तब भी सेम चीज़ है, टर्शरी सेक्टर जो है वो हमेशा ज़्यादा कंट्रीब्यूट करेगा, ये आप ध्यान रखना, ठीक है। और प्राइमरी सेक्टर जो है उसमें एम्प्लॉयमेंट ज़्यादा होती है पर उसका जो इकोनॉमी में कंट्रीब्यूशन है वो बहुत ज़्यादा कम होता है, ये चीज़ आप ध्यान रखना, ठीक है। यही दोनों जगह आपको सेम चीज़ मिलेगी, बिहार पे भी और नेशनल लेवल पे भी, ये चीज़ आप ध्यान रखेंगे, ठीक है। सेकेंडरी सेक्टर भी हमारा उतना ज़्यादा डेवलप नहीं है, हमारी जगह इतनी भी ज़्यादा इंडस्ट्रीज़ नहीं है, तो उसमें भी एम्प्लॉयमेंट बस ठीक ठाक है। ऐसे वहाँ पे एम्प्लॉयमेंट हो सकती है पर अभी क्योंकि इंडस्ट्री सेक्टर ही खुद ही ज़्यादा डेवलप नहीं है तो इसलिए ज़्यादा एम्प्लॉयमेंट वहाँ पे भी अभी नहीं होती, तो इस चीज़ को आप ध्यान रखेंगे, ठीक है। तो टर्शरी सेक्टर के बारे में पता चल गया, tertiary sector is the correct answer. Tertiary sector में एम्प्लॉयमेंट तो बेशक कम है पर उसका जो आउटपुट है वो बहुत ही ज़्यादा है, ये चीज़ आप ध्यान रखेंगे। प्राइमरी सेक्टर में क्या हो रहा है कि डिस्गाइज एग्रीकल्चर, आप डिस्गाइज एम्प्लॉयमेंट आपने सुना होगा, ठीक है। तो उसमें क्या हो गया है कि बहुत सारे लोग घुस तो गए एम्प्लॉयमेंट में तो हैं, पर उनका जो इकोनॉमिक आउटपुट है वो बहुत ही ज़्यादा कम है, इस चीज़ को आप ध्यान रखेंगे, ठीक है। तो समझ में आ गया है कि इकोनॉमिक सर्वे 2023-24 के according which sector had the highest share in the gross value added, tertiary sector, ठीक है। तो समझ गए, ईजी है, याद रखना है कि बिहार और, और नेशनल लेवल दोनों ही जगह सेम है। एक चीज़ जान लीजिए कि ये जीवीए क्या है, ग्रॉस वैल्यू एडेड क्या है। ये चीज़ मैं मान के चल रहा हूँ कि आपको स्टार्टिंग में पढ़ा होगा, बस मैं ब्रीफ में बता दे रहा हूँ कि it is the total value जो हर एक सेक्टर ऐड करता है इकोनॉमी में, उसे क्या कहते हैं, ग्रॉस वैल्यू एडेड। ध्यान रहेगा, ग्रॉस वैल्यू एडेड क्या है कि हर एक सेक्टर इकोनॉमी में कितना वैल्यू ऐड कर रहा है वो क्या है, gross value added. For example कि जैसे कि आपके पास शुगर है, शुगर केन है, शुगर केन है कितने रुपीस का, ट्वेंटी रुपीस का, ठीक है। और शुगर केन को यूज करके हम लोग क्या बना देते हैं, शुगर बना देते हैं। कितने रुपीस का होता है, वो होता है फिफ्टी रुपीस का, ठीक है। तो कितना वैल्यू हमने ऐड किया, हमने वैल्यू ऐड किया तीस रुपए का यहाँ पे, ठीक है, तीस रुपए का ऐड किया। अब इस शुगर को यूज करके समझ लीजिए कि हम लोग बिस्किट बना देते हैं। अगर हम लोग इसको बिस्किट बना देंगे और समझ लीजिए बिस्किट बिकता है कितने रुपीस का, हंड्रेड रुपीस का ये बिस्किट है, तो हंड्रेड माइनस फिफ्टी कहाँ क्या हो जाएगा, यहाँ पे भी फिफ्टी हो जाएगा, हंड्रेड माइनस फिफ्टी फिफ्टी, तो fifty plus thirty total eighty rupees का हम लोगों ने वैल्यू ऐड कर दिया। ये चीज़ आप ध्यान रखेंगे, ठीक है। तो हर एक सेक्टर में इसी तरीके से जो वैल्यू ऐड हो रही है उसे हम क्या कहेंगे, gross value added. GVA is different, किससे डिफरेंट है, जीडीपी से, ये आप ध्यान रखेंगे, ठीक है। जीवीए और जीडीपी को सेम मत समझ लेना, जीडीपी में मान के चल रहा हूँ पता ही होगा जीडीपी क्या है, टोटल कितनी वैल्यू में गुड्स एंड सर्विसेज प्रोड्यूस हो रही है एक ज्योग्राफिकल एरिया में एक साल में, वो क्या है वहां का जीडीपी, ठीक है। तो इंडिया का जीडीपी समझ में आ गए जीडीपी और जीवीए में क्या डिफरेंस है, ठीक है। अभी इंडिया का जीडीपी क्या है वो आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में बताएंगे। तो जीडीपी और जीवीए में एक रिलेशन भी है, क्या रिलेशन है मैं बता देता हूँ, और यह भी आप ध्यान रखना कि जीडीपी और जीवीए अलग अलग है, ये चीज़ आप ध्यान रखना, ठीक है। GDP equals to GVA plus taxes of government minus subsidies, ठीक है। ये मैंने आपको बता दिया, देख लो, नॉलेज के लिए देख लो, हो सकता है सीधा फॉर्मूला आ जाए कि ऐसा कुछ है क्या, GDP equals to GVA plus taxes minus subsidies, तो आप ध्यान रखना यस जीडीए जीवीए जीडीपी है GVA plus taxes minus subsidies. अब आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में बताएंगे कि क्या ऐसा हो सकता है कि जीवीए की वैल्यू जीडीपी से ज़्यादा हो, अगर हो सकता है तो कौन से केस में होगा, वो आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में बताएंगे, ठीक है। टर्सरी सेक्टर के बारे में पता चल गया, टर्सरी सेक्टर कितना कॉन्ट्रीब्यूट करता है, अराउंड सिक्सटी परसेंट के आसपास कॉन्ट्रीब्यूट करता है। एग्जैक्टली मैं आपको अभी दिखा देता हूँ, प्राइमरी और सेकेंडरी का भी आप देख लेंगे, ठीक है। उसको देखने के लिए हम लोग एक ग्राफ देखेंगे, ग्राफ मैंने आपके लिए लगाया है। बिहार में देखिए कि बिहार में ग्रॉस वैल्यू एडेड में कितना 58.6% कौन कंट्रीब्यूट कर रहा है, टर्सरी सेक्टर कंट्रीब्यूट कर रहा है, 20.7% सेकेंडरी सेक्टर और twenty, 20.7% प्राइमरी सेक्टर, ठीक है। सेकेंडरी और प्राइमरी का लगभग लगभग सेम है और टर्सरी का 58.6% है, ये चीज़ को आप ध्यान रखना है, ठीक है। इक्कीस बाईस के अकॉर्डिंग है, इसे 60% के आसपास आप मान के चलिएगा, ध्यान रहेगा चीज़ें, ठीक है। नेशनल लेवल पे भी देखिए सबसे ज़्यादा कौन कंट्रीब्यूट कर रहा है, सबसे ज़्यादा 47.8, सॉरी ये एम्प्लॉयमेंट है, ये बिहार में एम्प्लॉयमेंट आ गए हम लोग। यहाँ पे आप इसमें देखिए ये नेशनल लेवल पे, इंडिया लेवल पे देखिए सबसे ज़्यादा कौन कंट्रीब्यूट कर रहा है, 53.0, ठीक है। क्या कर रहा है, सर्विस सेक्टर, सेकेंडरी सेक्टर 29.2 और 17.8 कौन कर रहा है, प्राइमरी सेक्टर कंट्रीब्यूट कर रहा है, ठीक है। एम्प्लॉयमेंट के मामले में डिफरेंट है केस, ठीक है। इसमें क्या था 58.6, 20.7, 20.7। एम्प्लॉयमेंट सबसे ज्यादा कौन प्रोवाइड कर रहा है, 47.8 प्राइमरी सेक्टर, सेकंड नंबर पे सेकेंडरी सेक्टर कर रहा है और तब सबसे कम क्या, अ, कौन कर रहा है, टर्शरी सेक्टर, ये आप ध्यान रखेंगे, ठीक है। तो प्राइमरी सेक्टर सबसे ज्यादा एम्प्लॉयमेंट, अ, एम्प्लॉयमेंट देता है, पर टर्शरी सेक्टर सबसे ज्यादा इकोनॉमी में कंट्रीब्यूट करता है, इस चीज को आप ध्यान रखेंगे, ठीक है। सारे कॉन्सेप्ट क्लियर हो गए, नेशनल लेवल पे भी सेम है, स्टेट लेवल पे भी सेम है, ये चीज आपको पता होनी चाहिए, ठीक है। आगे देखते हैं डिस्गाइज एम्प्लॉयमेंट क्या होता है, ये आप नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में बताएंगे। एक और चीज को मैंने ब्रेकअप कर दिया, पहले तो आपको पता होना चाहिए, मैंने आपको क्या बताया कि टर्शरी सेक्टर जो है सबसे ज्यादा कंट्रीब्यूट करता है, ये मैंने आपको बता दिया, ठीक है। इसमें मैंने आपको क्या बताया कि प्राइमरी सेक्टर जो कि एग्रीकल्चर से रिलेटेड है वो अराउंड 20% के आसपास कंट्रीब्यूट करता है, ये मैं आपको बता चुका हूँ, ठीक है। अब इस 20% का हम लोग ब्रेकअप देख लेते हैं। इस 20% को भी मैंने ग्राफ के माध्यम से समझाने की कोशिश की है, 2022-23 का, 2021-22, 20, 2018-19, एक बार आप ट्रेंड भी देख लेंगे, ठीक है। तो अराउंड अभी 9.9% क्या करता है, क्रॉप वाला जो सेक्टर है वो प्राइमरी सेक्टर में, मतलब एग्रीकल्चर वाले सेक्टर में क्रॉप क्या कितना कंट्रीब्यूट करता है, 9.9%। उसके बाद कौन कर रहा है, 6.6% कर रहा है। क्या कर रहा है, लाइव स्टॉक कर रहा है। लाइव स्टॉक कितना कर रहा है, 6.6%। और देखेंगे कि फिशिंग कितना कर रहा है, फिशिंग कर रहा है 1.8% और फॉरेस्ट्री कितना कर रहा है, 1.6%। ये आप ध्यान रखेंगे, ठीक है। तो इस ट्रेंड को भी ध्यान रखिए। पहले तो आप ये ध्यान रखिए कि टर्सरी सेक्टर सबसे ज्यादा कंट्रीब्यूट करता है किसमें, इकोनॉमी में। एम्प्लॉयमेंट में कौन सबसे ज्यादा कंट्रीब्यूट करता है, तो प्राइमरी सेक्टर, ठीक है। बिहार और नेशनल लेवल पे सेम चीज है। फिर ये ध्यान रखेंगे कि प्राइमरी सेक्टर में मतलब एग्रीकल्चर वाले सेक्टर में सबसे ज्यादा कंट्रीब्यूट कर रहा है इकोनॉमी में, 9.9% कंट्रीब्यूट कर रहा है कौन, क्रॉप वाला, 6.6% लाइव स्टॉक, उसके बाद फिशिंग एंड एक्वाकल्चर और फोर्थ में है फॉरेस्ट्री, ठीक है। तो हो सकता है आप 9.9 एग्री क्रॉप वाला समझ जाओ और लाइव स्टॉक वाला भी समझ जाओ, पर यहाँ पे गड़बड़ी कर दोगे। पहले याद रखना फिशिंग है और बाद में फॉरेस्ट्री, इस चीज़ को आपको ध्यान रखना है, ठीक है। फिशिंग एंड एक्वाकल्चर 1.8% करता है और फॉरेस्ट्री कितना कर पा करता है, 1.6%, ठीक है। चीज़ें समझ में आ गई, ध्यान से देखो। ये ग्राफ मैंने लगाया क्यों है, अब ये नहीं कि ग्राफ को आप एकदम पढ़ने के लिए बैठ जाओ डीपली, उतना आपको पढ़ने की जरूरत नहीं है। जिस चीज़ पे ध्यान देने के लिए बोल रहा हूँ सिर्फ वो चीज़ देखो, ठीक है। तो आपको समझ में आ गया परसेंटेज वाइज। ये डेटा आपको याद होना चाहिए, अंदाजा होना चाहिए इसका, क्योंकि इससे डायरेक्ट क्वेश्चंस आएंगे, ठीक है। एक और चीज़ आप ध्यान रखिए, ट्रेंड देखिए कि 2018-19 से लेकर 2022-23 का थोड़ा सा ट्रेंड देखते हैं हम लोग। 10.7% है, ठीक है, 10.7% है क्रॉप का, फिर गया नीचे 9.7%, फिर गया ऊपर 11.2, फिर गया 10.4, फिर 9.9। कुछ इस टाइप का ग्राफ बन रहा है, कुछ इस टाइप का ग्राफ बन रहा है ऊपर से नीचे। अगर क्वेश्चन आएगा कि क्रॉप सेक्टर ने लगातार एग्रीकल्चर एंड अलाइड सेक्टर में लगातार कंट्रीब्यूट किया है, लगातार ज़्यादा से ज़्यादा कंट्रीब्यूट किया है या लगातार कम कंट्रीब्यूट किया है, तो आप ध्यान रखेंगे लगातार कंट्रीब्यूट ऐसा नहीं करा है भाई, ऊपर नीचे होता जा रहा है, ग्राफ में साफ दिख रहा है, ठीक है। अब इससे देखो कितने सारे क्वेश्चन बन जाते हैं आपके, 3-4 क्वेश्चन मैंने अभी सॉल्व करवा दिए एक क्वेश्चन से, ठीक है। एक और क्वेश्चन पूछ सकते हैं कि लाइव स्टॉक वाले में, लाइव स्टॉक वाले में भी ध्यान रखिएगा। देखिए पहले 5.6 है, फिर 6.0 हुआ मतलब बढ़ गया, फिर 7.1 हुआ मतलब बढ़ गया, फिर 6.7 गया नीचे गया, और फिर 6.3, मतलब इसमें भी क्या हो रहा है कि ऊपर नीचे होता जा रहा है। इस चीज को आपको ध्यान देना है। क्वेश्चन पता है क्या आएगा, क्वेश्चन आएगा कि डायरेक्टली ऊपर बढ़ता जा रहा है, ठीक है, इतना परसेंट लगातार कंट्रीब्यूट कर रहा है क्या live stock, live stock centre sector, या लाइव स्टॉक सेक्टर लगातार इतना नीचे की तरफ गिरता जा रहा है। ये आपको ध्यान रखना है कि नहीं ऊपर नीचे होता जा रहा है, कुछ भी ऐसा फिक्स नहीं है, ये चीज आप ध्यान रखेंगे, ठीक है। ट्रेंड से रिलेटेड क्वेश्चन आते हैं, समझ में आ गया, ग्राफ की सिग्निफिकेंस समझ में आ गई, इस तरीके से हम लोगों को देखना है, ठीक है। और देखते हैं, ये देखिए ये क्या था हमारा फिशिंग वाला सेक्टर, ये लगातार ऊपर बढ़ा है, नहीं तो कांस्टेंट रहा है, 1.5, 1.6, 1.8, 1.8, 1.8, इस चीज को आपको देखेंगे, ठीक है। फिर ये फॉरेस्ट्री वाला 1.6, 1.6, 1.7, 1.6, 1.6, ठीक है, ये भी ऊपर नीचे हो रहा है, पर जो फिशिंग वाला है वो लगातार ऊपर बढ़ा है, नहीं तो कांस्टेंट रहा है। समझ में आया, इसकी सिग्निफिकेंस समझ में आई, कैसे ये चीजें बदलती हैं, इन सारी चीजों को आपको देखते रहना है। एक क्वेश्चन से हम लोगों ने चार क्वेश्चन को सॉल्व कर लिया है यहाँ पे, ठीक है। आगे देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन को।
जीडीपी जीवीए वाला फर्क पता चल गया। कुछ इस टाइप से हम लोगों ने 90 डेज प्लानर में आंसर्स को दिखा रखा है। देखिए कितना डिटेल में सारी चीजें दी हुई हैं, तो आपको समझना पड़ेगा, ठीक है। बहुत सारे बच्चे बोलते रहते हैं कि PDF चाहिए, PDF चाहिए। मैं कह रहा हूँ ये जो बुक है टोटल सेवन बुक्स हैं, ठीक है। इसमें अराउंड सिर्फ इस बुकलेट में 500 से ज़्यादा क्वेश्चंस है, मतलब आप हर दिन 100 से ज़्यादा क्वेश्चंस को सॉल्व कर सकते हो, प्रैक्टिस कर सकते हैं। जहाँ पे अटकेंगे उसको चुपचाप आपको क्या देखना है, उसके आपको आंसर्स देखने हैं। हिंदी में कितने बेहतरीन तरीके से समझाया हुआ है, कहीं और जाने की आपको जरूरत नहीं पड़ेगी, बस थोड़ा आसान हो जाएगा आपके लिए, ठीक है। और अभी क्योंकि टाइम कम है तो चीज़ों को आसान बनाने पे आपको फोकस करना है, ठीक है, ना कि चीज़ों को कॉम्प्लिकेट कर दो, ठीक है। समझ में आई ये सारी चीज़ें, इंग्लिश हिंदी सब चीज़ में दिया हुआ है, देखो काफ़ी अच्छी तरीके से समझाया गया है। नेक्स्ट देखते हैं हम लोग, और इतने सारे टॉपिक्स को भी कवर किया गया है इंडियन इकोनॉमी में। और ये तो मैं सिर्फ एक टॉपिक के बारे में आपको बता रहा हूँ, तो सोच सकते हैं कि बहुत सारे जब टॉपिक्स करेंगे तो कितने क्वेश्चंस बन जाते हैं, और सारे ही क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट है। देखना है आपको क्वेश्चन कितने स्टैंडर्ड है, ठीक है। इकोनॉमी में कुछ भी ऐसा हमने नहीं करा कि नॉर्मल क्वेश्चन डाल दिया और उस पर क्वेश्चन पूछ लिया, नहीं, सारे क्वेश्चन स्टैंडर्ड है और यही क्वेश्चन आ जाए तो बिल्कुल भी आश्चर्यचकित सरप्राइज मत होना, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। What is the primary focus of the fourth agriculture roadmap? Promoting industrial development, boosting crop productivity, lowering cost and enhancing farmer livelihood, increasing urban infrastructure, expanding IT sector, ठीक है। पोस्ट करिए और आंसर दीजिए। दे दिया। अब इस टाइप का क्वेश्चन 90 डेज प्लानर ने क्यों डाला है? एक तरीके से आपको प्रैक्टिस करवाने के लिए कि सारे क्वेश्चन इकोनॉमी के, BPSC prelims के टेक्निकल नहीं होते हैं दोस्त, बहुत सारे क्वेश्चन जनरल क्वेश्चंस भी होते हैं। उन जनरल क्वेश्चंस को आपको कर, करना होगा। बहुत सारे बच्चों की इकोनॉमी स्ट्रांग नहीं होती, पढ़ने के बाद भी समझ नहीं आता है, उनको ध्यान देना इन जनरल क्वेश्चंस पे, ठीक है। अब इसको कैसे सॉल्व करेंगे मैं आपको बता देता हूँ, ठीक है। एक बच्चा होगा उसको सब कुछ पता होगा तो वो तो सीधा सीधा टिक मार के आ जाएगा कि हाँ इसका आंसर ये है। एक जो दूसरा पर्सन है जिसको नहीं पता, उतनी नॉलेज नहीं है अभी इकोनॉमी के बारे में, वो कैसे करेगा वो देखिए। What is the primary focus of the fourth agriculture road map? Agriculture road map ये कीवर्ड है 2023 से 28, नहीं पता आपको एग्रीकल्चर रोड मैप क्या है तो अब इसको देखिए। प्रमोटिंग इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट, अब इसमें इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट के बारे में बात करिए, उसको प्रमोट करने के लिए। एग्रीकल्चर में इसका क्या काम है? कुछ काम नहीं है, तो एक बार इसको हम लोग डाउट पे रखते हैं कि इसका क्या काम हो सकता है, बाद में देखेंगे क्या काम होगा। Boosting crop productivity, lowering cost and enhancing farmer livelihoods, ठीक है, इसको भी डाउट में रखते हैं। कुछ कुछ लग रहा है कि हाँ ये हो सकता है। बूस्टिंग क्रॉप प्रोडक्टिविटी की बात करिए, lowering cost and enhancing farmer livelihood की बात करें, ठीक है। थर्ड है increasing urban infrastructure. Urban infrastructure को बढ़ाने से क्या मतलब है? एग्रीकल्चर की बात हो रही है, ठीक है, उसका कुछ प्लान है, उसका अर्बन इंफ्रास्ट्रक्चर से बढ़ाने की क्या बात हो रही है? अगर सिर्फ इंफ्रास्ट्रक्चर लिखा होता तो हम सोच सकते हैं कि हो सकता है ये एग्रीकल्चर इंफ्रास्ट्रक्चर की बात कर रहा है, पर जब ये लिख रहा है अर्बन इंफ्रास्ट्रक्चर तो कोई सेंस तो नहीं बन रहा ना, तो सी तो गलत हो गया पहले ही। एक्सपेंडिंग आईटी सेक्टर, अब देखिए कि ये एग्रीकल्चर वाले में आईटी सेक्टर की क्यों बात हो रही है, तो टी को भी हटाइए, डी को भी हटा दीजिए, अब ए को भी हटाइए क्योंकि इसमें इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट की बात करें, सबसे सुटेबल आंसर क्या है, B is the correct answer, ठीक है। अब आपको कुछ नहीं पता था किसके बारे में, फोर्थ एग्रीकल्चर रोड मैप के बारे में, पर आप आंसर निकाल चुके हैं, ठीक है।
इसी टाइप से फोकस किसको करना है, जिसको इकोनॉमी की ज़्यादा नॉलेज नहीं है, वो इस टाइप से क्वेश्चन को प्रैक्टिस करो तो आपको समझ में आएगा कि हाँ आपको कैसे अप्रोच करना है। बहुत ज़्यादा मैटर करता है, कितना भी पढ़ के चल जाओ वहाँ पे अगर परफॉर्म नहीं कर पाओगे तो कोई फायदा नहीं है, ठीक है। आगे देखते हैं आगे क्या चीज़ है। ऑब्जेक्टिव अगर किसी को पढ़ना है कि फोर्थ एग्रीकल्चर रोड मैप में क्या क्या ऑब्जेक्टिव था उसका, तो फूड एंड न्यूट्रिशन सिक्योरिटी है, ठीक है। वुमेन को बढ़ाना है वो फार्मिंग के अंदर में, सस्टेनेबल डेवलपमेंट पे फोकस करना है। जो अलग अलग डिपार्टमेंट्स है जो कि एग्रीकल्चर वाला एग्रीकल्चर वाले वर्क पे फोकस करते हैं, ऐसा नहीं कि वो सब अपना अलग अलग काम करें, किसी को किसी का कुछ पता नहीं है, तो एक कन्वर्जेंस होनी चाहिए, ये भी इस चीज़ में डाली गई है, ठीक है। और फार्मिंग जो फार्मर्स है उनका ग्रुप्स होना चाहिए, इन सारी चीज़ों के बारे में डाली गई है। अगर आप चाहें तो पोस्ट करके पढ़ सकते हैं, नहीं तो telegram channel perfection IAS official पे देख सकते हैं, ठीक है, नहीं तो बुक से आप लिख सकते हैं। आगे देखेंगे एग्रीकल्चर के बारे में बता रहा था, ठीक है। तो एग्रीकल्चर रिलेटेड मैं कुछ चीजें आपके लिए लिख के ले आया हूं ताकि आपके लिए आसानी हो, ये क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, ठीक है। एपीजे अब्दुल कलाम ने कहा था कि agriculture is the agriculture is the core competence of Bihar, ठीक है। Agriculture is the core competence of Bihar किसने कहा था? एपीजे अब्दुल कलाम ने कहा था, ये आप ध्यान रखेंगे। क्रॉपिंग इंटेंसिटी ऑफ बिहार कितना है? 144%, 144% और क्रॉपिंग इंटेंसिटी ऑफ इंडिया 155.4%, ठीक है। अब यहां से क्वेश्चन बनेगा कि जो क्रॉपिंग इंटेंसिटी है बिहार का वो इंडिया के लेवल से, मतलब इंडिया के एवरेज लेवल से कम है, तो आप ध्यान रखेंगे कि यस कम है। ऐसा मत सोचिएगा कि बिहार तो एग्रीकल्चर प्रधान स्टेट है तो मतलब एग्रीकल्चर में वो नहीं बहुत ज़्यादा आगे बढ़ गया होगा, तो ऐसा कुछ नहीं है। क्रॉपिंग इंटेंसिटी जो है बिहार की वो कम है किससे? नेशनल एवरेज से, आप ध्यान रखेंगे, ठीक है। अब किसी के दिमाग में प्रश्न उठ सकता है कि क्रॉपिंग इंटेंसिटी क्या है, तो दोस्त ये भी स्टैटिक का पार्ट है, ये स्टैटिक स्टैटिक में कवर करा जाता है। अभी आपको क्या हल्का सा मैं ब्रीफ कर देता हूं कि क्रॉपिंग इंटेंसिटी है कि मतलब एक एरिया पे बार बार कितनी बार आप क्रॉप्स को उगा सकते हैं एक साल में, वो उसकी क्रॉपिंग इंटेंसिटी हो गई, ठीक है। मतलब जितनी ज्यादा क्रॉपिंग इंटेंसिटी होगी उतना ही ज्यादा क्या होगा, एग्रीकल्चर आउटपुट होगा, और जब एग्रीकल्चर आउटपुट होगा तो उतनी ही ज्यादा इकोनॉमिक वैल्यू होगी, इकोनॉमी में कंट्रीब्यूट हो सकता है, ठीक है। तो क्रॉपिंग इंटेंसिटी अच्छी बात है, तो हाँ जी अच्छी बात है, पर हमारी नेशनल एवरेज से कम है, ये चीज आप ध्यान रखेंगे, ठीक है। अब यहां से एक और क्वेश्चन आ सकता है कि 144% ठीक है, मान लिया कि बिहार का है, पर डिस्ट्रिक्ट वाइज किसका सबसे ज्यादा है, तो ये भी आपको पता होना चाहिए। सबसे आगे है जहानाबाद, जहानाबाद आप जानते होंगे, जहानाबाद डिस्ट्रिक्ट गया और बिहार के बीच में है। सेकंड नंबर पे है शिवहर, शिवहर की लोकेशन आप देखेंगे क्या नेपाल से बॉर्डर लगा रहा है क्या, और थर्ड नंबर पे है सुपौल, इसे भी आप ध्यान रखेंगे, ठीक है। तो सबसे ज्यादा क्रॉपिंग इंटेंसिटी कौन से डिस्ट्रिक्ट की है, तो वो है जहानाबाद की है। कितनी है? 1.93, ये आप ध्यान रखेंगे, ठीक है। शिवहर की कितनी है? 1.90, ये आप ध्यान रखेंगे। और सुपौल की कितनी है 1.82, ये आप ध्यान रखेंगे, ठीक है। तो क्रॉपिंग इंटेंसिटी पता चला, क्रॉपिंग इंटेंसिटी ज़्यादा मतलब वहाँ पे इरिगेशन वाला काम अच्छे से होता है, ये आप ध्यान रखेंगे, ठीक है। इरिगेशन क्या है ये तो आपको पता ही होगा, उसकी डेफिनेशन आप नीचे कमेंट सेक्शन में बताएंगे। तो क्रॉपिंग इंटेंसिटी बिहार की कितनी है 144%। बिहार में कौन से डिस्ट्रिक्ट की सबसे ज़्यादा है, तो सबसे ज़्यादा है जहानाबाद की, सेकंड है शिवहर की, थर्ड है सुपौल की, ये चीज़ को आपको ध्यान रखना है, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, इतना समझ में आया। अब देखते हैं the rate of increase in income. एक और आप फैक्ट याद कर लीजिए कि the rate of increase of income in agriculture of agriculture household, जो एग्रीकल्चर हाउस होल्ड है बिहार के, उनका जो इनकम है वो नेशनल एवरेज से ज्यादा बढ़ा है। अगर ये इस टाइप का फैक्ट आएगा तो हो सकता है आप गलत करके आ जाए, आप सोचे कि नहीं उतना नहीं बढ़ा होगा बिहार में, तो नहीं उतना भी नहीं है, ठीक है, इतना भी इनकम नहीं है। पर आप ध्यान रखिए कि जो बिहार का जो एवरेज, बिहार का जो एवरेज इनकम है वो ज्यादा बढ़ा है एग्रीकल्चर इनकम, इस चीज को आपको ध्यान देना है, ठीक है। 2020-21 में out of 93.6 lakh hectare of total land area, एक और चीज आपको ध्यान रखना है कि हमारा टोटल ज्योग्राफिकल एरिया कितना है 93.6 लाख हेक्टेयर का, उसमें से कितना एरिया नेट सोन एरिया है। अब नेट सोन एरिया के बारे में आपको पता होगा वो कितना है, वो आप नीचे कमेंट सेक्शन में बताएंगे। मैं यहाँ पे नंबर वाइज में बता देता हूँ, 50.45 लाख एरिया हमारा नेट, नेट सोन एरिया, ये आपको पता होना चाहिए, ठीक है। और ग्रॉस सोन एरिया कितना है, ग्रॉस सोन एरिया है 72.46 लाख हेक्टेयर के आसपास, ये आप ध्यान रखेंगे, ठीक है। तो समझ में आ गया कि टोटल ज्योग्राफिकल एरिया तो आपको पता ही होना चाहिए 92.6 लाख हेक्टेयर किसका है, बिहार का, ये पता होना चाहिए। इसे, इसको किलोमीटर स्क्वायर में आप लिख के मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में बता दीजिए, किलोमीटर स्क्वायर में भी पता होना चाहिए, लाख हेक्टेयर में मैंने आपको बता दिया। इसका 50.45 लाख हेक्टेयर जो लैंड है वो हमने नेट सोन एरिया के अंदर में, ठीक है, जितना ज्यादा नेट सोन एरिया के अंदर में होगा उतना ही ज्यादा अच्छा होगा। नेट सोन एरिया की डेफिनेशन आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में बताइए। 50.45 लाख जो मैंने बताई तो नंबर फॉर्म में बताया, अगर पूछे कि कितना परसेंट नेट सोन एरिया है तो आप लिखेंगे अराउंड 54% के आसपास जो एरिया है वो क्या है, नेट सोन एरिया। इस चीज को आपको ध्यान देना है, ठीक है। पूरा total geographical land of Bihar का कितना 54% के आसपास का जो एरिया है वो नेट सोन एरिया है, इस चीज को आपको ध्यान देना है, ठीक है। समझ में आ गई इतनी सारी चीजें, आगे बढ़े, चीजें क्लियर हुई कि नहीं हुई, ठीक है। बहुत सारी चीजें हम लोगों ने देख ली एक दो क्वेश्चंस के अंदर ही, ठीक है। आगे देखते हैं, नेक्स्ट है क्रॉपिंग इंटेंसिटी को मैंने यहाँ पे थोड़ा सा डिफाइन कर दिया, आगे देख लेते हैं। Third question is gross fixed capital formation is an economic concept used to measure the total value of fixed capital asset purchased by various sector within an economic. Considering this concept, which of the following statement is are correct? ठीक है, अब इसमें बताना है कौन सा करेक्ट है, पोज करिए और इसका आंसर दीजिए। दे दिया। अब देखते हैं कि क्या है।
जीएफसीएफ फिर से पढ़ेंगे हम लोग, gross fix capital formation. GFCF पता होना चाहिए, कीवर्ड है भाई कि ग्रॉस फिक्स्ड कैपिटल फॉर्मेशन क्या होता है। Is an economic concept used to measure the total value of fixed capital asset purchased by various sector within an economy, ठीक है। एक इकोनॉमी के अंदर फिक्स कैपिटल एसेट कितना परचेज करा गया, मतलब इसमें तो सीधा सीधा जीएफसीएफ की क्या बता दी, जीएफसीएफ की डेफिनेशन ही बता दी है, ठीक है। Considering this concept, which of the following statement is correct? तो GFCF measures the total value of financial asset within an economy. GFCF in Bihar at current, यार जीएफसीएफ के बारे में ये तो आपको पता नहीं है कि है कि नहीं। GFCF in Bihar at current prices as a percent of GSDP is estimated to be 4.7% है उसके जीएसडीपी का जीएफसीएफ, ये हमें नहीं पता। GFCF only includes capital asset purchased by business, यहाँ पे इसको आप कर देंगे गलत, सिर्फ बिजनेस से परचेज, बिजनेस के परचेज करा हुआ कैपिटल एसेट नहीं होता, किसके परचेज करा हुआ होता है, गवर्नमेंट के द्वारा भी और हाउस होल्ड के द्वारा भी। जितना भी वो फिक्स्ड कैपिटल एसेट को परचेज करते हैं एक साल में, वो क्या होगा, वो टोटल मिला के क्या बन जाएगा, जीएफसीएफ बन जाएगा। इसे आप ध्यान रखेंगे, ठीक है। तो GFCF does not include asset purchase by government, ये भी गलत है भाई, गवर्नमेंट भी होगा, बिजनेस भी होगा और हाउस होल्ड भी होगा। तो सिर्फ डेफिनेशन से आप सी और डी तो गलत करेंगे। ए पे देखिए कि GFCF measures the total value of financial asset, financial asset की बात नहीं कर रहे ये लोग, क्या बात करें, कैपिटल एसेट को परचेज करा हुआ किसके द्वारा, बिजनेस के द्वारा, गवर्नमेंट के द्वारा या हाउस होल्ड के द्वारा, वो कहलाता है क्या है, जीएफसीएफ, ठीक है। तो A is also wrong, B is correct, ठीक है। अब इसमें भी दो बच्चे होंगे, एक को तो सीधा सीधा डेटा ही याद होगा कि 4.7% है तो वो सीधा इसको टिक कर देगा, एक जिसको डेटा याद नहीं है वो इस तरीके से डिराइव कर सकता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे जाते हैं। इसमें एक बार आप देख लीजिए, एक बार यहाँ पे मैंने डेटा कुछ चार्ट टाइप का लगा रखा है, वो देख सकते हैं। इसमें भी आप क्या देखिए, ट्रेंड देखिए कि पहले जीएफसीएफ कितना है 3.1, फिर 1.6, 3.1, फिर 1.6, फिर 3.1, फिर 3.3 और फिर 4.7, ठीक है। तो अगर क्वेश्चन आएगा कि जीएफसीएफ जीएसडीपी के मुकाबले हमेशा लगातार परसेंटेज वाइज में बढ़ता जा रहा है, तो आप क्या करेंगे कि नहीं, लगातार बढ़ता जा नहीं रहा है, घटा है और फिर बढ़ा है, ये चीज को आपको ध्यान देना है, ठीक है। तो अगर ट्रेंड वाले क्वेश्चन आता है तो कैसे आएंगे, समझ में आ गया कि पहले घट रहा है फिर बढ़ रहा है, इस टाइप से चेंजेस हो रहा है, ऐसा नहीं है। क्वेश्चन आएगा एक्सट्रीम, एक्सट्रीम टाइम के वर्ड्स यूज किए होंगे उसमें कि लगातार बढ़ रहा है या लगातार घट रहा है, तो आपको ध्यान देना है, नहीं लगातार बढ़ नहीं रहा, लगातार घट नहीं रहा, ऊपर नीचे होता जा रहा है, ठीक है। इस चीज को आपको ध्यान देना है, समझ में आया। नेक्स्ट देखते हैं, फोर्थ देखते हैं, लास्ट क्या है, फोर्थ क्वेश्चन क्या है, consider the following statement regarding the components of the primary sector in Bihar and their share in gross value added, ठीक है। इसमें भी ग्रॉस वैल्यू एडेड की बात करी है, जी, जीवीए मैंने बता दिया, जीवीए और जीडीपी में फर्क बता दिया। अब देखिए फिर से क्वेश्चन को पोस्ट करिए, इसका आंसर देने की कोशिश करिए, दे दिया। अब देखते हैं question, consider the following statement regarding the components of primary sector in Bihar and the share in the gross value added. Primary sector का कितना शेयर रहा है ग्रॉस वैल्यू एडेड में, पहले मैं बता चुका हूं कितना रहा है, 20% के आसपास है। अब एक बार देखते हैं, crops and livestock are the two significant components of the primary sector, क्या ये सही है? Crops and livestock two significant components of primary sector है। अब देखो कितनी जनरल स्टेटमेंट है। अब एक बात बताओ, क्या एग्जामिनर ऐसा देगा कि ये सिग्निफिकेंट नहीं है? ऐसा कभी दे सकता है? ऑब्वियसली नहीं देगा यार, सब चीज सिग्निफिकेंट है। तो इसको क्या करेंगे, इसको तो टिक मारेंगे ना भाई, crop and livestock are the two significant. ये सिग्निफिकेंट तो है, इसमें सोचने वाली क्या बात है। सेकंड देखते हैं, the share of crops has increased continuously since 2016-17, ठीक है, और the share of livestock decrease हुई है कॉन्टिन्यूअसली सिंस 2016-17, ठीक है। इसमें अब क्या बोल रहा है कि शेयर लगातार बढ़ा है किसका, क्रॉप्स का, किसमें, एग्रीकल्चर एंड अलाइड सेक्टर में, प्राइमरी सेक्टर में लगातार इसका शेयर बढ़ा है, ठीक है, और लाइवस्टॉक का घटा है। अब इसके लिए मैंने आपको ऑलरेडी एक चीज बता दिया है, अगर आपने वो ध्यान से सुना है तो आप उसे आराम से कर लोगे। देखो मैंने यहाँ पे क्या बताया था कि जो क्रॉप है जिसका अभी कितना शेयर है 9.9%, एक तो आपको ये डेटा पता होना चाहिए, 9.9% डेटा है। इसका एक बार ट्रेंड देखिए, ट्रेंड समझने की कोशिश करिए, 10.7 है, ठीक है, मैंने क्या बताया था 10.7 है, फिर 9.7, फिर 11.2, फिर 10.4, 9.9। ये कहाँ लगातार बढ़ रहा है, दिख रहा है कि आपको लगातार बढ़ते हुए? नहीं, जब नहीं बढ़ा तो आपको लगाना है कि no this is not correct. आगे देखते हैं, इसने लाइव स्टॉक का बोला था कि लगातार घट रहा है, एक बार देख लेते हैं लगातार घटा है क्या, 5.6 है, ठीक है, फिर बढ़ा, फिर और बढ़ा, फिर घटा 6.7, फिर और घटा, ठीक है, तो ये भी लगातार और बढ़ और घट नहीं रहा, ठीक है, तो मतलब क्या इसमें ऊपर नीचे होता जा रहा है। तो आपको समझ में आ गया क्या आएगा इसका आंसर 18 का। मैंने तो आपको ग्राफ की मदद से आराम से समझा दिया कि यार इसमें तो कुछ है ही नहीं। The share of crops has increased continuously, कहां से इंक्रीज हुई भाई, इंक्रीज नहीं हुई है, ऊपर नीचे होती जा रही है। थर्ड है the share of livestock decreased continuously since 2016-17, नहीं डिक्रीज भी नहीं हुई है, ऊपर नीचे होती जा रही है, तो इस चीज को आपको ध्यान देना है, ठीक है। One is correct, only one is correct answer, ठीक है। समझ में आया किस तरीके से देखी जाती है, ट्रेंड को आपको नोटिस करना, ट्रेंड क्या चल रहा है, ठीक है, डेटा भी आपको पता होनी चाहिए, वो भी नहीं है, कुछ भी नहीं पता तो एक बार देख लो यार, क्वेश्चन देख के भागो मत, ये मत सोचो कि इकोनॉमी का क्वेश्चन है पहले ही साइड हट जाते, नहीं, इकोनॉमी नहीं आती है उसके बाद भी उसमें बहुत सारे ऐसे जनरल स्टेटमेंट होते हैं जिसे आप एलिमिनेट कर सकते हो, ठीक है। वो एलिमिनेशन आपको प्रैक्टिस करनी पड़ेगी, प्रैक्टिस कैसे होगी, क्वेश्चन से होगी, क्वेश्चन के लिए आपको बुक लेनी पड़ेगी, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट क्या है। हाँ, यहाँ पे मैंने बता दिया कि एग्रीकल्चर एंड अलाइड सेक्टर कितना कंट्रीब्यूट कर रहा है, 20% ऑफ जीएसवीए, जीएसवीए में कंट्रीब्यूट कर रहा है, ठीक है। ग्रॉस स्टेट वैल्यू एडिशन में क्रॉप सेक्टर कितना कर रहा है, 9.9%। अब यहीं से आप डेटा याद कर लो, ग्राफ में ही मैंने सेम चीज बताई थी कि 9.9% क्या कंट्रीब्यूट करता है क्रॉप सेक्टर, लाइव स्टॉक कितना कर रहा है 6.6%, फिशिंग कितना कर रहा है 1.8% और फॉरेस्ट्री कितना कर रहा है 1.6%। इस चीज को आपको ध्यान देना है, ठीक है। फिर से मैं बता देता हूं सबसे ज्यादा क्या कर रहा है क्रॉप सेक्टर। देखो यहाँ पे गलती कर दोगे, क्रॉप सेक्टर सबसे ज्यादा, उसके बाद कौन सा सेक्टर कर रहा है लाइव स्टॉक वाला, और उसके बाद कौन सा कर रहा है फिशिंग वाला, और यहाँ से फॉरेस्ट्री वाला। ईजी सा क्वेश्चन है, सारा चीज अच्छी तरीके से समझा दिया, डेटा के साथ भी ग्राफ के साथ भी, ठीक है। आगे देखते हैं, अगर क्वेश्चन ऐसा है कि फॉरेस्ट्री में नहीं फिशिंग में लगातार बढ़ा है, नहीं तो कांस्टेंट रहा है, तो इस चीज को आप ध्यान रखना कि हाँ आप बिल्कुल करेक्ट हो, लगातार बढ़ा है, नहीं तो कांस्टेंट रहे, ठीक है। और सारे में ऊपर नीचे होता जा रहा है, ठीक है। अब हम लोगों ने चार पांच क्वेश्चन किए और कितनी सारी चीजें हम लोगों को समझ में आ गई। आगे देखते हैं, जिसको ये चार्ट अगर समझना है तो समझ सकता है। फिफ्थ क्वेश्चन देखते हैं, which of the following district is not among the top three most prosperous district in Bihar based on per capita gross district domestic product, ठीक है, एट कांस्टेंट 2011-12 प्राइसेस, ठीक है। अब ये क्या आ गया भाई, ये क्या कीवर्ड आ गया कि gross district domestic product GDDP क्या आ गया। तो आपने जीडीपी के बारे में सुनते होंगे, जीडीपी के बारे में आपने सुना होगा कि कितने वैल्यू का प्रोडक्ट और सर्विसेज, ठीक है, गुड्स एंड सर्विसेज प्रोड्यूस हुई एक ज्योग्राफिकल एरिया में एक साल में, वो क्या हो गया जीडीपी ऑफ द नेशन, ठीक है, जीडीपी ऑफ द कंट्री। तो ये तो जीडीपी हो गया, जीडीपी के बारे में आपने सुना होगा। तो वैसे ही होता है जीएसडीपी, ठीक है। तो ये नेशनल लेवल पे हुआ, तो ये कौन से लेवल पे हो गया, स्टेट लेवल पे। और जब हम इसे डिस्ट्रिक्ट लेवल पे लेकर जाते हैं तो वो क्या हो गया जीडीडीपी, ठीक है। तो इसमें जी जीडीडीपी के बारे में पूछिए कि किसका सबसे ज्यादा है, तो उसको हम देखेंगे। तो यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट वाइज बात कर रहा है, ठीक है। अब ये बिहार के अंदर घुस गया और डिस्ट्रिक्ट वाइज पूछ रहा है कि अब बताओ बिहार का जीएसडीपी आपको पता होना चाहिए, नीचे कमेंट सेक्शन में बताइएगा। और हमारे यूनियन मतलब इंडिया का जीडीपी आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में बताएंगे, ठीक है। अब किसका सबसे ज्यादा जीडीपी है ये चीज आप ध्यान रखेंगे। इसमें क्या पूछा है, which of the following district is not among the top three most prosperous district in Bihar, तो Sheohar is the correct answer, क्योंकि पटना का जीडीपी जीडीडीपी सबसे नंबर वन पे है, सेकंड नंबर पे है बेगूसराय और थर्ड नंबर पे है मुंगेर। ये आप ध्यान रख लीजिए, ठीक है। क्या क्या ध्यान रखना है कि पटना सबसे नंबर वन पे है जीडीडीपी में, सबसे ज्यादा जीडीडीपी इसकी है, ठीक है। ऑब्वियसली कैपिटल है, ठीक है, यहाँ पे ज्यादा इकोनॉमिक से रिलेटेड जो चीजें हैं वो होती रहती है, तो यहाँ का जीडीडीपी सबसे ज्यादा हुआ, ठीक है। बेगूसराय का सेकंड नंबर पे हुआ और थर्ड नंबर पे क्या हुआ मुंगेर का, ये चीज को आपको ध्यान रखना है, ठीक है। तो आप पूछोगे सर शिवहर कौन से नंबर पे है, तो शिवहर सबसे लास्ट नंबर पे है, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। ये 38 नंबर पे आपको ध्यान रखना है। तो इसमें ये पूछा था कि कौन सा टॉप तीन में नहीं है, तो ये तो टॉप तीन में है, ये टॉप तीन में नहीं है, तो Sheohar is the correct answer, ठीक है। एक और बार देख लेते हैं कि पटना, बेगूसराय और मुंगेर तो सबसे टॉप में चले गए, सबसे लास्ट में कौन है इस चीज को भी जान लो, हो सकता है पूछते सबसे लास्ट में सब जीडीपी किसका है, तो आप ध्यान रखेंगे सबसे लास्ट में है, देखिए यहाँ पे क्या आया पटना, बेगूसराय और यहाँ पे हो गया मुंगेर। सबसे लास्ट में आप लिखेंगे शिवहर, शिवहर हो गया सबसे लास्ट में 838 नंबर पे, उससे पहले 37 नंबर पे अररिया और उससे पहले सीतामढ़ी, ठीक है। सीतामढ़ी, अररिया और शिवहर। सीतामढ़ी और शिवहर की लोकेशन चेक करेंगे, क्या नेपाल से कोई बॉर्डर लगा रहा है क्या, तो याद रहेगा 38 नंबर पे शिवहर, 37 पे अररिया और 36 नंबर पे सीतामढ़ी। ऊपर क्या है, ऊपर है पटना, बेगूसराय और मुंगेर, ठीक है, समझ में आ गया। एक मैंने आपके लिए स्पेशल चीज लगाई है, ठीक है, ये कटआउट लगा दिया, एक बार इसमें भी देख लेंगे हम लोग। पहले नंबर पे क्या है, पटना दिख रहा है ना आपको। अब इसमें सेकंड चेक करिए, सेकंड कहाँ पे है, सेकंड ये रहा, सेकंड कौन है, बेगूसराय, और थर्ड नंबर पे कौन है, मुंगेर, ठीक है। इसमें दिख गया ये सारी चीजें। अब सबसे लास्ट वाला एक बार चेक कर लेते हैं, थर्टी एट नंबर पे कौन सा है, थर्टी एट नंबर चेक करिए, थर्टी एट नंबर ये रहा, कौन है, शिवहर दिख रहा है, ठीक है। थर्टी सेवन नंबर वाला कौन सा है, थर्टी सेवन कौन है, 37 है अररिया, ठीक है, और थर्टी, 36 ये रहा, 36 क्या है, सीतामढ़ी, ठीक है। तो सारी चीज़ समझ में आ गई। सबसे नीचे कौन है, शिवहर है, उससे ऊपर 37 पे अररिया और उससे ऊपर कौन है, सीतामढ़ी, और सबसे टॉप पे कौन है, फर्स्ट नंबर पे पटना, सेकंड नंबर पे बेगूसराय और थर्ड पे मुंगेर। चीज़ें याद रहेंगी, जीडीडीपी के अकॉर्डिंग मैंने आपको बता दिया, ठीक है। क्वेश्चन आएगा और आप सही करके आओगे, जो चीज़ें मैं करवा रहा हूँ कम से कम वो चीज़ें अच्छी तरीके से करके आओ, ठीक है। उसमें ऐसा नहीं होना चाहिए कि सर पहले ही आप सोचने लग जाओगे सर ये दे दो वो दे दो, खाली लेने देने से नहीं होगा भाई। जो चीज़ मैंने करवा दिया कम से कम पहले आप उसको पूरा करो, उसके बाद सोचना कि क्या बचा है, ठीक है। सिक्स देखो, consider the following statement regarding the fiscal deficit. Fiscal deficit के बारे में ऑलरेडी मैं अपने करंट अफेयर्स क्लास में बहुत अच्छी तरीके से समझा चुका हूं। तो consider the following statement regarding the fiscal deficit of the state government in Bihar. The gross fiscal deficit to GSDP ratio for Bihar is दो, इन 2021-22 was higher than Kerala, ठीक है। 2021-22 में जो G, अ, जीएफडी मतलब फिस्कल डेफिसिट था किसका, बिहार गवर्नमेंट का, किससे ज्यादा था, केरला गवर्नमेंट से ज्यादा था, ये पूछा है फर्स्ट। सेकंड है Bihar aims to keep the GFD to at 3.0% of the GSDP, ठीक है। बिहार क्या करता है कि 3.0 पे अपना जीएफडी, जीएफडी मतलब फिस्कल डेफिसिट रखना चाहता है, ठीक है। तो ये पूछा है आपसे, तो आप एक बार फिर से देखेंगे, पोस्ट करिए, आंसर दीजिए इसका, दे दिया। अब देखिए GFD to GSDP ratio of Bihar in 2021-22 was higher than Kerala. नहीं भाई, हायर देन केरला नहीं था, केरला से कम था। आगे मैं आपको ग्राफ में दिखा दूंगा। Bihar aims to keep the gross fiscal deficit at 3.0%, yes, second is, second is correct. तो only 2 is the correct answer. Which of the following statement is the correct? तो only, only 2 is the correct answer, ठीक है, समझ में आ गया। आगे देखते हैं, ओनली 2 इसमें करेक्ट हो गया। अब देखते हैं हम लोग आगे। नेक्स्ट है, इसमें मैंने आपको समझा दिया कि देखो 2021-22 में 3.8 था, ठीक है। इसमें एक बार आप, अ, केरला का चेक करिए, फोर पॉइंट नहीं था, 4.9 था। तो हम लोग का जो फिस्कल डेफिसिट है, बिहार का जो फिस्कल डेफिसिट है वो केरला से कम है, और फिस्कल डेफिसिट कम होना चाहिए, मैं ऑलरेडी आपको बता चुका हूँ, ठीक है। बिहार गवर्नमेंट जितनी भी स्टेट गवर्नमेंट है वो अपना भी टारगेट रखती है, नेशनल लेवल पे भी एक टारगेट है, और वो टारगेट कहाँ पे लिखा हुआ है, वो लिखा हुआ है F R B M act में, ठीक है। और ये भी आप जान लो, आपको पता होना चाहिए, नहीं पता तो एक बार सर्च करो एफ आर बी एम एक्ट। और क्योंकि इसका जो टारगेट हमने रखा था ना, वो रखा था फाइनेंशियल ईयर 26 तक, मतलब अगले ही साल का टारगेट है। अभी कौन सा चल रहा है, अभी चल रहा है फाइनेंशियल ईयर 25। तो कितना टारगेट हमने रखा है वो आप नीचे कमेंट सेक्शन में बताएंगे, ठीक है। 2023-24 का हमारा टारगेट कितना था, हमारा टारगेट था 3.0 को करने का, तो इसलिए second is the correct answer, first the wrong answer. क्यों? क्योंकि जो हमारा जीएफडी है केरला के जीएफडी से कम है, ये, ये बात आपको पता होनी चाहिए, ठीक है। समझ में आ गया। तो केरला समझ के मत समझ लेना कि केरला तो बहुत ज़्यादा डेवलप्ड है, हम पीछे हैं, डेवलप्ड इससे मैटर नहीं करता, किसने कितना कर्जा ले रखा है ये मैटर करता है, ठीक है। आगे देखते हैं। <coughs> What was the average annual growth rate of the agriculture and allied sector in Bihar from 2018 से 19 टू 2022-23। अब इसका सीधा सीधा आंसर आपको पता होना चाहिए, जिसको नहीं पता चुपचाप याद कर लो। 5.2% के एनुअल ग्रोथ के साथ हम लोग बढ़े हैं। आप कहोगे sir agriculture and allied sector का तो आपने 20% बताया था, तो 20% दोस्त मैंने पता है क्या बताया आपको, ग्रॉस वैल्यू एडेड बताया, ठीक है, ग्रॉस वैल्यू एडेड बताया है, उसमें 20% का कंट्रीब्यूशन है इकोनॉमी में। मैंने और कुछ नहीं बोला, मैंने बोला एवरेज एनुअल ग्रोथ कितना हो रहा है 5.2% का, ये आप ध्यान रखना। 5.2% के एवरेज एनुअल ग्रोथ के साथ हम लोग 20% का कंट्रीब्यूट करते हैं किसमें, पूरे इकोनॉमी में, ये चीज आपको पता होनी चाहिए। नेक्स्ट देखते हैं, Which of the following statement accurately reflects the population and land area dynamics of Bihar? अब इस क्वेश्चन को आप पोज करेंगे और देखेंगे इसका आंसर नीचे आप कमेंट सेक्शन में मुझे बताएंगे, ठीक है। पोज कर लिया, आगे देखते हैं, इसका आंसर देख लेते हैं। Bihar accommodates 8.6% of India's population on 5% of country's total land area. अब हमें नहीं पता भाई, ठीक है, हो सकता है कोई बहुत ज़्यादा इंटेलिजेंट हो, उसको सारी चीज़ें पता हो, पर किसको नहीं पता उसको क्या करना है वो मैं आपको बता देता हूँ। बिहार कितना अकोमोडेट करता है, 8.6% अकोमोडेट करता है फाइव पाँच परसेंट के लैंड एरिया में। ये नहीं पता, इसको डाउट में लगा दो। Bihar accommodates 3% of India's population on 8.6% of land. Bihar accommodates 8.6% of India's population on 3% of land. Bihar accommodates 3% of India's population 8.6% of land. तो पहले तो उसको हटाओ जो सबसे कम चांसेस है उसके सही होने के। आ, क्या होना चाहिए, देखो हमने स्टार्टिंग से क्या सुना है कि बिहार में जो डेंसिटी है, पॉपुलेशन डेंसिटी है, वो बहुत ही ज़्यादा है, मतलब बहुत ही कम किलोमीटर स्क्वायर एरिया में बहुत ही ज़्यादा लोग रह रहे हैं, ठीक है। तो ऐसा हो सकता है क्या कि 3% लोग रह रहे हो और 8.6% लैंड एरिया में पूरे इंडिया का, ऐसा हो सकता है क्या? नहीं, ऑब्वियसली नहीं। तो बिहार के केस में तो ऐसा हो ही नहीं सकता, तो इसको हटा दो, ठीक है। एक और कोई ऐसा ऑप्शन दिख रहा है आपको? जी बिल्कुल दिख रहा है, बिहार अकोमोडेट्स 3% ऑफ, मतलब इंडिया पॉपुलेशन का सिर्फ 3% रहता है बिहार में, और कितना कितना लैंड एरिया 8.6%। बी भी गलत हो सकता है भाई, बी भी सही हो ही नहीं सकता, ठीक है। अब ए और सी में देखो पंगा है, अब यहाँ पे आपकी नॉलेज चाहिए, ठीक है। हर चीज़ आप ऐसे जनरल स्टेटमेंट निकाल के लगा नहीं सकते, ऐसे चांसेस नहीं होते भाई। ऐसे ही मतलब क्वेश्चन आया तो अच्छी बात है, नहीं आया तो आप ये शिकायत नहीं कर सकते कि ऐसा क्वेश्चन नहीं था, टफ था। देखो इकोनॉमी में सारे क्वेश्चन वैसे ही बनते हैं, कुछ ऐसे क्वेश्चन आए तो उसको आपको छोड़ना नहीं है, क्योंकि जो ईजी क्वेश्चन है वो किसी के कोई अगर छोड़ता है तो पक्का सीधा कॉम्पिटिशन से बाहर ही है। तो Bihar accommodates 8.6% of India's population on 5% of country's land, ये भी गलत करिए और सी को सही करिए, क्योंकि जो बिहार का जो लैंड है वो 3% है कि, किसके, पूरे इंडिया के लैंड का, ये आपको पता होना चाहिए। अगर ये फैक्ट आपको पता है, नहीं पता तो आप इसे याद कर लो, क्योंकि ये क्वेश्चन में आ सकता है किसी ना किसी फॉर्म में आ जाएगा, तो कम से कम आप कर तो लोगे ना, ठीक है। तो 3% का लैंड में हम लोग कितने परसेंट को, कितने परसेंट लोग रहते हैं अराउंड, कितने थ्री परसेंट के लैंड में हम लोग एट पॉइंट सिक्स परसेंट ऑफ लोग रहते हैं तीन परसेंट के लैंड में, ठीक है। और अगर सीधा क्वेश्चन पूछ ले कि इंडिया बिहार की पॉपुलेशन डेंसिटी कितनी है, तो ग्यारह सौ छह है, ये चीज़ आप ध्यान रखेंगे। इतने किलोमीटर स्क्वायर एरिया में ग्यारह सौ छह लोग रहते हैं, ये आप ध्यान रखेंगे, ठीक है। अब इंडिया की पॉपुलेशन डेंसिटी आप मुझे बताइए और कौन सा स्टेट है जिसकी सबसे ज़्यादा कम पॉपुलेशन डेंसिटी, वो भी आप मुझे बताएंगे, ठीक है। आगे देखें, समझ में आई ये सारी चीज़ें, तो इस तरीके से सारी चीज़ें सॉल्व होती हैं। नेक्स्ट देखते हैं क्रॉपिंग इंटेंसिटी, ठीक है। अब क्रॉपिंग इंटेंसिटी मैंने आपको बता दिया था कि एक साल में एक एरिया में कितने अलग अलग टाइप के क्रॉप्स को हम लोग ग्रो कर सकते हैं, कितनी बार कर सकते हैं, वो क्या होता है क्रॉपिंग इंटेंसिटी। तो cropping intensity is the number of crops grown on the same field in a single single agricultural year, which district Bihar of Bihar exhibit the highest cropping intensity, ठीक है। तो पहले तो इसने क्रॉपिंग इंटेंसिटी को डिफाइन ही कर दिया, डेफिनेशन आपको मिल गई। अब पूछ रहा है कि कौन सा डिस्ट्रिक्ट का सबसे ज्यादा क्रॉपिंग इंटेंसिटी है, तो ये बात मैं ऑलरेडी आपको बता चुका हूं, आप वीडियो को पोस्ट करिए और आंसर दीजिए। दे दिया। ये बात मैंने आपको क्या बताया था कि जहानाबाद है, फिर शिवहर है, फिर सुपौल है, ठीक है। तो याद रहेगा जहानाबाद है पहले नंबर पे जिसकी सबसे ज्यादा क्रॉपिंग इंटेंसिटी है, सेकंड नंबर पे शिवहर है और फोर्थ नंबर पे कौन सा है, थर्ड नंबर पे कौन सा है, सुपौल है, ठीक है। जहानाबाद की कितनी है वन पॉइंट नाइन थ्री के आसपास, शिवहर की कितनी है वन पॉइंट नाइन्टी के, नाइन्टी के आसपास और सुपौल की कितनी है वन पॉइंट एट टू के आसपास, ये आपको पता होनी चाहिए, ठीक है। समझ में आ गया, ये मैंने ऑलरेडी आपको बता दिया था और देखो वैसा क्वेश्चन भी आ गया। तो आपको ये चीज़ों को देखना पड़ेगा, पड़ेगा, पकड़ना पड़ेगा, क्योंकि जरूरी नहीं यही क्वेश्चन है, पर इसी से मिलता जुलता कोई क्वेश्चन तो आ सकता है ना, तो उस केस में आपको रेडी रहना पड़ेगा, ठीक है। और मैं आपको रेडी कर भी रहा हूँ। आगे एक और चीज़ थोड़ा सा देख लेते हैं हम लोग। इसी में मैंने थोड़ा सा अगर किसी को देखना है, डेटा वेटा चाहिए कि कहाँ से आप सर ले रहे हैं, ठीक है, तो ये सारा ऑफिशियल डेटा है, हमारे बिहार गवर्नमेंट का डेटा है, तो आप इस पर रिलाई करिए, ठीक है। नेट सोन एरिया मैंने बताया था कितना है, 54.2%, मैंने बताया था ना 54.2% है टोटल ज्योग्राफिकल एरिया था। इसी को नंबर फॉर्म में कितना बनेगा, 50 लाख के आसपास बनेगा, वो आप नीचे कमेंट सेक्शन में मुझे बताएंगे, मैं ऑलरेडी आपको बता चुका हूँ, ठीक है। तो पूरे टोटल ज्योग्राफिकल एरिया का कितना है, 54.2% नेट सोन एरिया है, ग्रॉस सोन एरिया कितना है 72 पॉइंट समथिंग, ठीक है, ये आप ध्यान रखेंगे 72% के आसपास नेट सोन ग्रॉस सोन एरिया है पूरे बिहार के ज्योग्राफिकल लैंड का, ठीक है। और नेट सोन एरिया और ग्रॉस सोन एरिया में डिफरेंस क्या है, ये आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में बताएंगे, ठीक है। और देखते हैं, सॉरी ये टेंथ वाला थोड़ा सा ये स्मॉल रह गया, ठीक है, इसको आप देख लीजिए, आपको दिख रहा होगा। इसमें क्या पूछा है कि rice, Rohtas, wheat, Khagaria, maize, Araria, pulses, Patna, ये क्या दे रखा है, select the correct answer using the code. भाई ये सीधा सीधा आंसर आपको पता होना चाहिए, ठीक है। ये तो आपका डिस्ट्रिक्ट वाइज है कि कौन किससे रिलेट करता है, तो ये तो सामने ही मेरे को दिख रहे हैं, तो एक A two B three C और four D is the correct answer, ठीक है। समझ में आ रहा है, स्टैंडर्ड पता चल रहा है क्वेश्चंस का कि किस टाइप के क्वेश्चंस आते हैं, इस टाइप के क्वेश्चंस आएंगे और आपको लगेगा कि बहुत ही ज़्यादा डिफिकल्ट क्वेश्चन है। नहीं, डिफिकल्ट क्वेश्चन नहीं है, बहुत सारे इसमें जनरल क्वेश्चन भी आएंगे जिसके आपको प्रैक्टिस चाहिए। प्रैक्टिस कहाँ से करेंगे आप, प्रैक्टिस करेंगे आप 90 डेज प्लानर से, ठीक है। ये जो क्वेश्चंस हैं ये सिर्फ एक टॉपिक के क्वेश्चंस मैं आपको करा रहा हूँ, एक बुक के, ठीक है। बुक कौन सी है? ये वाली बुक के। और ऐसे आपके पास सेवन बुक्स हैं, ठीक है, नाइन्टी डेज है, अस्सी नाइन्टी अस्सी डेज अभी भी आपके पास बचे हुए हैं। अगर आप चाहें तो रोज सौ से ज़्यादा क्वेश्चन प्रैक्टिस करके अचीव कर सकते हैं जो आप अचीव करना चाहते हैं, ठीक है। फ़ायदा बस ये मिलेगा आपको कि सारी चीज़ें एक साथ मिलेगी, ऑथेंटिक मिलेगी, तो आपको ज़्यादा इधर उधर करने का जरूरत नहीं पड़ेगा, आपका टाइम सेव होगा, ठीक है। आगे देख लेते हैं, नहीं तो और भी तरीके हैं, आप उसको भी देख सकते हैं। ऐसा कुछ नहीं है कि एक ही बुक पढ़ के कोई एग्जाम निकालता है। आपको जिस जिस तरीके पर ज़्यादा विश्वास है कि नहीं इस तरीके से निकलेगा, आप उस चीज़ को फॉलो करो, लास्ट में वही आपकी हेल्प करेगा, ठीक है। इलेवेंथ क्वेश्चन देखते हैं, the Bihar industrial investment promotion policy से रिलेटेड क्या है। Consider the following statement regarding the textile industry in Bihar. The Bihar industry industrial investment promotion policy textile textile and leather 2022 aims to scale production and improve the livelihood of the weaver community. नहीं पता, पता है, ये नहीं पता कि क्या है इसका आंसर, ठीक है। सेकंड देखते हैं, Bhagalpur silk from Bihar has received a geographical indication GI tag. Third है, the one district one product initiative does not include traditional arts and handicraft, ठीक है। अब यहीं पे चीजों को आपको पकड़ लेना है यार कि थर्ड क्वेश्चन कहाँ से आ गया। देखो मैं कह रहा हूँ कि यार इस तरीके से आप कर लोगे तो इसका मतलब ये नहीं कि आप सोच के जाओ कि इस तरीके से आएंगे क्वेश्चन और इस तरीके से हम लोग कर लेंगे, नहीं। ये मैं आपको लास्ट तरीका बता रहा हूँ जिस तरीके से आप अप्रोच करके आप चीज़ों को कर सकते हो। ये चीज़ ध्यान रखो, इकोनॉमी में जो कीवर्ड्स होते हैं बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं और ये सारी चीज़ आपको पता होनी चाहिए, फैक्ट्स आपको पता होनी चाहिए, इन पॉलिसीज़ के बारे में आपको पता होनी चाहिए जब भी आप इकोनॉमी में एक्सेल करके आओगे, ठीक है। हर एक सब्जेक्ट से ही वो आपका पूरा पेपर बना है तो हर एक सब्जेक्ट में आपको एक्सेल करना ही है, ठीक है। अगर आपको नहीं ध्यान है या आप नहीं कर पाते हो, टाइम नहीं बचता है, तो उस केस में आपको इस टाइप से अप्रोच करना है। तो ये एक बात बताओ, the one district one product initiative does not include traditional arts and handicraft. अब अपनी जनरल सेंस यूज करो, एक बात बताओ कि वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट में ट्रेडिशनल आर्ट्स को नहीं रखेंगे तो किसको रखेंगे भाई, ठीक है। कोई कोई मॉडर्न आर्ट रख लेंगे क्या? नहीं ना, ऑब्वियसली ट्रेडिशनल चीज को ही तो दिखाना है ना डिस्ट्रिक्ट में, वन प्रोडक्ट में उसी को तो प्रमोट करना है। तो third is the wrong answer, ठीक है। इसमें करेक्ट पूछा है, third is the wrong answer, third हटा दो तो ऑल ऑफ the above तो ऐसे ही हट गया, बी भी हट गया और ए भी हट गया, बचा क्या? A only, only one and two, ठीक है। तो one and two are the correct answer, ठीक है। कोशिश करो कि ये सारी चीज़ें ऑलरेडी आपको पता हो। मैं आपको अप्रोच वाले तरीके से इसलिए बता रहा हूँ उस वीकर बच्चे के लिए जिसको, उस वीक बच्चे के लिए जिसको भी ज़्यादा नहीं पता, ठीक है। उस केस में वो क्या करेगा बाहर निकलने के लिए, डरना नहीं है, लास्ट टाइम तक फाइट करना है, ठीक है। ऐसा क्वेश्चन देखना नहीं है कि इकोनॉमी का क्वेश्चन है पहले भाग जाओ देख के कि नहीं तो गलत ही होगा, गलत नहीं होगा, सही भी हो सकता है। ट्वेल्थ क्या है, the Bihar IT policy 2024 marks a bold step towards realizing the state's potential in the IT, ITS and ESDM sector. Which of the following, which of the below statement is incorrect regarding this? ठीक है, अब ये टाइप का क्वेश्चन आएगा तो अब देखो, अब मैं कहा था कि अप्रोच हर जगह काम नहीं आती, तो यहाँ पे काम नहीं आ सकती, आपको सीधा सीधा ही पता होना चाहिए, ठीक है। पोस्ट करो, इसका आंसर दो।
दे दिया। अब देखते हैं हम लोग। The policy aims to attract investment and generate employment across a broad spectrum of technology sector. Yes, A is correct. आपको ये बिहार आईटी पॉलिसी देखो भाई इंपॉर्टेंट है, इसको पढ़ के जाना, ठीक है। इसमें से जो चीज़ आपको लगता है ना इंपॉर्टेंट है, कुछ कीवर्ड्स लिखते हैं तो उसको पढ़ लो, वो इंपॉर्टेंट है। मैंने खुद नहीं कराया पर ये स्टैटिक का पार्ट है, मतलब ये चीज़ आपको पता, स्टैटिक का क्या बोलूँ, मतलब करंट का ही पार्ट है, पर बिहार आईटी पॉलिसी के बारे में आपको पता होना चाहिए, इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो invest, investors can avail of a 30% subsidy on fixed capital investment up to rupees 30 crore, ये भी सही है, ठीक है। जिसने ये पढ़ा होगा वो सीधा इसका आंसर लगा देगा। The policy includes a health insurance subsidy for the employees in the IT, ITES sector and ESDM sector. ये वाली गलत, ये बात गलत है, ऐसा कुछ भी नहीं कहा गया था। IT, ITES, ESDM units operating from leased offices are eligible for a 50% subsidy on the lease rental amount of 5 years, ये भी सही है, ठीक है। तो C is the wrong answer और सारे सही है। तो इसमें क्या पूछा है, इसमें पूछा which of the following is incorrect पूछा है ना, तो सी तो सी को टिक कर देंगे और सबको टिक नहीं करेंगे, ठीक है, क्योंकि इसमें इनकरेक्ट पूछा था, इनकरेक्ट कौन सा है, सी है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन कौन सा है, thirteenth question, consider the following statement regarding the Bihar chief minister women Udyami Yojana. अब मेरे को याद है, एग्जैक्टली याद है कि ये वाली स्कीम मैंने आपको कराया है, कहाँ पे कराया है, अपने करंट अफेयर्स वाली वीडियो में कराया है, ठीक है। उसमें मैं क्या कराता था आपको सेंट्रल सेक्टर की स्कीम्स भी बताता हूँ, कभी-कभी कभी-कभी बताता हूँ आपको बिहार गवर्नमेंट की स्कीम्स, ठीक है। वो चलता रहता है, रोज एक ना एक स्कीम होती है। तो उसमें मैंने इसके बारे में आपको बताया था, उसमें क्या बताया था कि वुमेन विल बी गिवन, पहले तो पोस्ट करके इसका आंसर दो, ठीक है, दे दिया। अब एक बार देखते हैं इसका ऑप्शन देखते हैं। Women will be given a financial assistant amount of a total rupees 10 lakh. Yes, first is correct. Out of the total financial assistance rupees 5 lakh will be given as a loan and 5 lakh as a grant. देखो मैंने उस टाइम बताया था कि 5 लाख पे आपको, आपको कोई भी लोन नहीं देना, 5 लाख ग्रांट के रूप में होंगे, सिर्फ 5 लाख पे ही आपका लोन चलेगा, ठीक है, मतलब आपका इंटरेस्ट चलेगा। तो second is also correct. Beneficiaries will be will receive rupees 50,000 per unit. नहीं भाई, मैंने 50,000 तो बताया नहीं था, 25,000 बताया था, याद करो ध्यान से, 25,000 मैंने आपको बताया था कि पर यूनिट मिलेंगे, तो 50,000 वाली बात तो गलत हो गई, तो ये इसे तो पहले ही आप गलत कर दो। This scheme will offer benefit under the Bihar Industrial Investment Promotion Policy. Fourth, तो the fourth is also correct, ठीक है। तो इसमें क्या बोला था कि कौन-कौन से करेक्ट है, यही बोले ना, एक बार चेक कर लो, ठीक है। इनको which of the following is incorrect पूछा है ना, इनकरेक्ट पूछा है तो थर्ड इज इनकरेक्ट। तो आप ध्यान रखेंगे कि only which of the following is incorrect, तो ओनली थ्री, ओनली थ्री इज इनकरेक्ट, आप टिक लगा देंगे, ठीक है। इनकरेक्ट पूछा था, अगर पूछता कि करेक्ट कौन सा है तो 1, 2 एंड 4 करेक्ट थे, ठीक है। आगे देखें, नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट क्या है, लेबर फोर्स पार्टिसिपेशन रेट, ठीक है। एलएफपीआर के बारे में पता होना चाहिए। अब ये कीवर्ड्स है, आपको पता ही होने चाहिए। Labour force participation rate in Bihar was recorded at 50.9% for the population aged 15 and above, which is lower than the all India average. अब एलएफपीआर को डिफाइन कर दिया, इसे बिहार के केस में एलएफपीआर को डिफाइन कर दिया गया है। How does the LFPR in rural areas Of Bihar compare to urban areas, ठीक है। अब इस चीज़ को आप समझो, सीधा आपको ध्यान रखना है कि जो बिहार का जो रूरल एरिया है वहाँ पे ज़्यादा लोग एम्प्लॉयड है। थोड़ा सा अटपटा लग रहा होगा पर आपको ध्यान रखना है कि जो बिहार में रूरल एरिया है वो ज़्यादा एम्प्लॉयड लोग हैं वहाँ पे, ठीक है। बेशक ये डिस्गाइज्ड एम्प्लॉयमेंट है, ठीक है, एम्प्लॉयमेंट जिस टाइप की होनी चाहिए उस टाइप की नहीं है, बट वहाँ पर ज़्यादा एम्प्लॉयमेंट है अगर नंबर की बात करें तो, ठीक है। तो आपको ध्यान रखना है कि लेबर फोर्स पार्टिसिपेशन रेट पहले तो ये क्या है, एम्प्लॉयड नहीं है, सॉरी, आपको ये ध्यान रखना है कि एम्प्लॉयड है नहीं तो एम्प्लॉयमेंट चाहते हैं, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। रूरल एरिया में ज्यादा एलएफपीआर है किससे, अर्बन एरिया से। एलएफपीआर क्या होता है, लेबर फोर्स पार्टिसिपेशन रेट क्या होता है, इसमें देखा जाता है कि कितने लोग एम्प्लॉयड है नहीं तो एम्प्लॉयमेंट चाहते हैं, एम्प्लॉयमेंट सीकिंग है, उन लोगों को कैलकुलेट करा जाता है, ठीक है। हो सकता है उससे ही क्वेश्चन बन जाए कि एलएफपीआर में सिर्फ एम्प्लॉयड लोगों को काउंट करा जाता है, तो आप कहना कि नहीं, एलएफपीआर में जो एम्प्लॉयड लोग हैं प्लस जो एम्प्लॉयमेंट लेना चाहता है उन सबको ही काउंट करा जाता है, ठीक है। तो बिहार में जो रूरल एरिया है वहां पे ज़्यादा लोग या तो एम्प्लॉयड हैं, एग्रीकल्चर सेक्टर जिस भी सेक्टर में एम्प्लॉयड है, नहीं तो एम्प्लॉयमेंट लेना चाहते हैं किसके मुकाबले, अर्बन सेक्टर के मुकाबले, ठीक है। तो आप ये ध्यान रखेंगे L F P R, L F P R किसका, रूरल का ज़्यादा किससे है, एलएफपीआर किससे, अर्बन से, ये बात तो आप ध्यान रखेंगे, ठीक है। पहली चीज़ तो ये क्लियर हो जाती है। सेकंड चीज़ आपको ये ध्यान रखना है, जो वुमेन है रूरल में, रूरल एरिया में वो ज़्यादा एम्प्लॉयड है या एम्प्लॉयमेंट सीकिंग है किसमें, रूरल रूरल एरिया की वुमेन किससे, अर्बन एरिया की वुमेन से, ये भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। तो वुमेन जो है किसके केस में, रूरल के केस में उनका लेबर फोर्स पार्टिसिपेशन रेट ज़्यादा है किससे, वुमेन किससे, अर्बन के केस में, तो ये भी आप ध्यान रखेंगे, ठीक है। वुमेन अर्बन के केस में इससे ज़्यादा है रूरल वालों का, ठीक है, ये चीज़ आपको पता होना चाहिए। अब देखते हैं ऑप्शन को, rural areas have a lower LFPR than urban areas, A is wrong, rural areas have the same LFPR as urban areas, B भाई इस टाइप का कोइंसिडेंस तो बहुत मुश्किल से होता है, rural areas have a higher LFPR than urban areas, C सही है, there is no significant difference between rural and urban areas, D is also correct, C is correct. Rural areas में जो हायर एलएफपीआर है किसका, अर्बन एरियाज के मुकाबले, ये चीज़ आपको पता होना चाहिए, ठीक है। मैंने वुमेन का भी आपको बता दिया, हो सकता है क्वेश्चन पूछे वुमेन से रिलेटेड, तो आप उसको ध्यान रखेंगे, ठीक है। Next, Which of the following program under the Bihar Skill Development Mission BSDM targets youth aged 15 से 28 and focuses on soft skill and IT literacy, ठीक है। ये फीचर का नाम है यार, soft skill and IT literacy पे कौन सा प्रोग्राम फोकस करता है, किसका, BSDM, Bihar skill development mission. पहले बीएसडीएम को समझो, बिहार स्टेट डेवलपमेंट मिशन क्या है, ये एक प्रोग्राम है, किसने स्टार्ट किया था, बिहार गवर्नमेंट ने स्टार्ट किया था, किसके लिए, जो भी यूथ है बिहार की उनको स्किल्स देने के लिए, ठीक है। तो अलग अलग छह प्रोग्राम्स हैं, उन छह प्रोग्राम्स के अलग अलग फीचर्स हैं, उन फीचर्स में से पूछ रहा है कि ये किसका फीचर है, ये किस प्रोग्राम का फीचर है, तो ये चार प्रोग्राम्स तो दिए हुए हैं, तो ये किसका फीचर है, कुशल युवा प्रोग्राम का, ठीक है।
अब आपको क्या करना है, इन छह प्रोग्राम के बारे में, इनके फीचर्स के बारे में आपको देखना है। ये हमारे 90 डेज प्लानर में सीधा सीधा लिखा हुआ है, तो कहीं देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है। यही फायदा होते हैं, ठीक है, और कुछ ज़्यादा फायदा नहीं है। अगर आपको लगता है कि इन फायदे से आपको कुछ ज़्यादा अच्छा कर पाओगे तो आप कर, कर सकते हो, ठीक है। क्योंकि यार देखो बहुत सारे क्वेश्चन आप कितनी सारी चीज़ों के लिए अलग अलग अप्रोच लगाते रहोगे, ये चीज़ें आसानी से नहीं मिलती, ठीक है ना। बहुत कमी डेटा रहेगा, आपको नहीं मिलेगा, क्या ऑथेंटिक है क्या ऑथेंटिक नहीं, आपको कुछ पता नहीं चलेगा। यहाँ पे जो भी है बिहार गवर्नमेंट से हमने निकाला है, ठीक है। तो ये अलग अलग टाइप के प्रोग्राम है और प्रोग्राम को अलग अलग फीचर्स है, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, इसमें आप ये भी देख सकते हो कि इसके नंबर ऑफ सेंटर ज़्यादा है, तो कुशाल युवा प्रोग्राम, ये मैंने एक एक्स्ट्रा डेटा आपको लिख के दे दिया है। नेक्स्ट देखते हैं, the Sankalp project, a World Bank assisted project is related to which of the following. Post करो और सॉल्व करो, agriculture development, infrastructure development, short term skill training या एनवायरमेंटल कंजर्वेशन। कर लिया। देखते हैं संकल्प प्रोजेक्ट किससे रिलेटेड है। तो पहले आपको संकल्प प्रोजेक्ट के बारे में ध्यान रखना है कि सेंट्रल गवर्नमेंट का प्रोजेक्ट है, किसके अंडर में, ministry of skill, ministry of skill and employment के अंदर में, ठीक है। मिनिस्ट्री ऑफ स्किल डेवलपमेंट के अंडर में है। कौन सा प्रोजेक्ट है, संकल्प प्रोजेक्ट, और इसको असिस्ट कौन कर रहा है, इसको वर्ल्ड बैंक असिस्ट करा है, ये चीज़ आपको पता होनी चाहिए, ठीक है। अभी सीधा सीधा चीज़ है कि यार किस चीज़ से रिलेटेड है, तो ये शॉर्ट टर्म स्किल ट्रेनिंग से रिलेटेड है, ठीक है। संकल्प प्रोजेक्ट किससे रिलेटेड है, short term skill training, short term skill training provide करने से रिलेटेड है, ये चीज़ आपको पता होना चाहिए, ठीक है। इसमें जो अलग अलग जो लोग हैं उनको स्किल्स सिखाई जाती हैं। फॉर एग्जाम्पल मैंने यहाँ पे एक दे रखा है कि 1500 street food vendors, 1500 street vendors are to be trained through mobile vans, मतलब ट्रेनिंग दी जाती है अलग अलग लोगों को, ठीक है। इसमें ये चीज़ संकल्प में कही गई है, ठीक है। सेंट्रल गवर्नमेंट का ये स्कीम है, उसकी ये योजना है, ठीक है। आगे देख लेते हैं, consider the following statement regarding the health sector in India. अब ये हेल्थ सेक्टर से रिलेटेड आ गया है। The infant mortality rate in Bihar has decreased from 38 per thousand live birth in 2015-16 to 29। Post कर, करके सॉल्व करो, कर लिया ना। इन्फेंट मोर्टेलिटी रेट घटा है 38 पर थाउजेंड लाइफ से 2015-16 में 29 पर थाउजेंड लाइफ 2020-21 में, ठीक है। ये फैक्ट है, तो क्या ये करेक्ट है? तो yes, first is correct. Second देखते हैं द मैटरनल मोर्टेलिटी रेट। अब देखो एमएमआर और आईएमआर की डेफिनेशन आप नीचे कमेंट सेक्शन में बताइए। जब मैं बोलता हूँ कमेंट सेक्शन में बताइए तो मतलब बताइए, ठीक है। उससे आप ही की प्रैक्टिस होगी, नई नई चीज़ जानेंगे, ठीक है। क्योंकि आपने हो सकता है बहुत सारी चीज़ें पढ़ी नहीं हो, तो कम से कम रिवीजन तो हो जाएगा ना। यहीं से देखो या तो सेम ही क्वेश्चन बनेंगे, ठीक है, या इन्हीं क्वेश्चन से कहीं कुछ ऑप्शन निकलेगा, या कुछ ऑप्शन का कुछ लिंक होगा आपके आने वाले एग्जाम से, तो उससे क्या होगा, चीज़ों का आपको अंदाज़ा लग जाएगा, ठीक है। तो आप एक तरीके से चीज़ों को अपने अंदर नॉलेज को बढ़ा रहे हो, ठीक है। ऐसा मत सोचो कि ये बस ऐसा ही है, बस इस क्वेश्चन को सॉल्व करना हो फिर आगे बढ़ जाना है, नहीं, ऑप्शंस को भी देखना है। तो maternal mortality rate in Bihar घटा है, ठीक है, 165 पर वन सिक्सटी फाइव पर वन लाख लाइफ से, और 2015-16 में था जो अब है 149 पर 1 लाख लाइफ जो कि 2020-21 में है। तो second is also correct. The state has achieved 90% institutional delivery in rural areas as of 2021। तो third is wrong, first and second is correct. इसमें क्या पूछा था? इसमें करेक्ट पूछा था। एक तो इस चीज़ पे भी आप ध्यान देना कि करेक्ट पूछा है कि इनकरेक्ट पूछा है, ये चीज़ पे आप ध्यान देना, ठीक है। समझ में आ गया। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ देखते हैं। Regarding the social welfare schemes in Bihar, consider the following statement, ठीक है। अब स्कीम से रिलेटेड है। अब देखो अभी तक हमने जो करा था आपको Economic Survey पढ़ना पड़ेगा, ठीक है, इंपॉर्टेंट है, पढ़ना चाहिए। अब आप चीज़ को ध्यान देना कि इसमें जो स्कीम्स वाले क्वेश्चंस है, अभी मैंने जो स्कीम सिर्फ आपको 10 स्कीम कराई, एक वीडियो लेके आया था मैं आपके लिए, ठीक है, वो था अर्बन डेवलपमेंट से रिलेटेड। आगे जो वीडियो आएगी रूरल डेवलपमेंट, फिर वुमेन वाली जो आएगी, फिर एग्रीकल्चर वाली आएगी, उससे आपके बहुत सारे स्कीम कवर हो जाने वाले हैं, ठीक है। तो आपको क्या करना है, जितना करवा दिया ठीक है, आगे इधर उधर से नहीं पढ़ना, नहीं तो पूरा दिमाग में हलवा बन जाएगा, कुछ भी याद नहीं रहेगा, ठीक है। स्कीम्स की गारंटी मैं लेता हूँ, जो मैंने आपसे वादा किया है कि ये करवाऊंगा मतलब वो करवाऊंगा, ठीक है। आप उसकी चिंता नहीं करना कि वो नहीं होने वाला है, ऑब्वियसली होगा, इस बात की मैं आपको गारंटी दे रहा हूँ। अभी जो करवा रहा हूँ आप वो करवाइए, ठीक है। तो अब देखिए कि जैसे इसमें स्कीम वाला है तो इसकी आप बिल्कुल चिंता मत करो, ये मेरी गारंटी कि मैं आपको याद भी करवा दूंगा, ठीक है। मैंने आपको रूरल डेवलपमेंट से रिलेटेड जो चीज़ें थी याद करवा दी है, ये आपको माननी पड़ेगी। आप देखना अर्बन डेवलपमेंट वाली भी मैं आपको अच्छी तरीके से लर्न करवा दूंगा, आपको कुछ स्पेशल चीज़ याद रखने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी और रिवीजन भी कम से कम टाइम में ही आपको चीज़ें ज़्यादा समझ में आ जाएगी, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, द मुख्यमंत्री Kanya Utthan Yojana provides financial assistance to girls at various stages of their education. तो yes, first is correct. The Bihar government has launched the Mukhyamantri Parivarik Labh Yojana to support families below the poverty line with a financial assistance in case of breadwinners case. Second is also correct. Scheme का क्वेश्चन है, ये हम लोग कर लेंगे। तो first and second both are correct, ठीक है। इसमें क्या पूछा है, इसमें इनकरेक्ट पूछा है तो नन, तो नन इज इनकरेक्ट, ठीक है, मतलब दोनों ही करेक्ट है, कोई भी इनकरेक्ट नहीं है, तो none is the correct answer. समझ में आ गया। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, ये लास्ट सेकंड क्वेश्चन है। Which of the following statement correctly describe the Bihar state rural livelihood mission Jeevika. Jeevika के बारे में मैं ऑलरेडी आपको अपने करंट अफेयर्स में बहुत ही अच्छी तरीके से मैंने आपको बताया था, ठीक है। स्कीम वाली जब हम वीडियो कर रहे थे उसमें मैंने आपको थोड़ा सा उसका ग्लिम्स दिया था कि जीविका क्या है, बिहार गवर्नमेंट का इनिशिएटिव है, इसमें क्या किया जाता है, इसका काम है रूरल एरिया में जो भी वुमेन्स है उनको उनका फाइनेंशियली इंक्लूजन करना। फाइनेंशियली इंक्लूजन कैसे होगा, सेल्फ हेल्प ग्रुप को बना के होगा, ये चीज़ आपको पता होना चाहिए, ठीक है। समझ में आ गया। सेल्फ हेल्प ग्रुप में लड़की वुमेन्स को अरेंज करा जाता है, अरेंज करने के बाद उनका फाइनेंशियल इंक्लूजन करने की बात करी जाती है, इकोनॉमिक अपलिफ्टमेंट करने की बात होती है, ये चीज़ आपको पता होना चाहिए, ठीक है। जीविका के बारे में पूछ रहे हैं, Jeevika aims to improve the social economic status of rural women through self help group. तो यस, सेल्फ हेल्प ग्रुप से इनका जो सोशल इकोनॉमिक स्टेटस है उसको बढ़ाने की बात कर रहे हैं। तो mission covers all 38 districts of Bihar. Yes, second is also correct. Jeevika focuses on enhancing agriculture productivity and market access for rural farmers.
यार ये कहाँ से बात आ गई, जीविका में तो ऐसा कुछ था ही नहीं। तो first and second is correct, तो only one and two is correct, इस चीज़ को आप ध्यान रखेंगे, ठीक है। जीविका से ही मैंने रिलेटेड बताया था कि जो दीदी की रसोई है उसे कौन चलाता है, कौन इंप्लीमेंट करता है, उसे जीविका इंप्लीमेंट करती है। यहाँ पे जो वुमेन्स हैं जो सेल्फ हेल्प ग्रुप में अरेंज हो रखी हैं, वही लोग दीदी की रसोई भी चलाती है। कहाँ चलाती है? अलग अलग बिहार के अस्पतालों में चलाती है। ये मैंने आपको स्कीम वाली वीडियो में बहुत अच्छे तरीके से कवर करवाया है, ठीक है। मेरी जो वीडियो है एक अगस्त से लेकर तीस अगस्त तक, आप ये मत सोचना वो सिर्फ अगस्त के लिए इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना। उसमें मैंने बहुत सारी चीज़ पुरानी भी कराई है, ठीक है। जैसे जैसे करंट अफेयर्स आता है तो मैं ऐसा नहीं करता कि सिर्फ मैं उस दिन का बताता हूँ, मैं थोड़ा सा पीछे का भी बताता रहता हूँ, ठीक है। तो इंपॉर्टेंट है, उसमें बहुत सारी बॉडीज भी कराई है, देख लीजिएगा। Which of the following is not a focus on the Swachh Bharat mission mission in Bihar? क्या फोकस नहीं है? Construction of individual household latrines, ठीक है, solid and liquid waste management, achieving 100% open defecation free status, और फोर्थ है इंडस्ट्रियल वेस्ट मैनेजमेंट, ठीक है। सॉल्व करो इसको, कर लिया। अब देखो मैंने इसके बारे में आपको बताया था, स्वच्छ भारत मिशन के बारे में मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ। मेरी स्कीम वाली वीडियो जाओ, वहाँ पे मैंने आपको बताया था, एक स्कीम के बारे में बताया था, इसमें मैंने ओडीएफ स्टेटस के बारे में भी बात करी थी, ठीक है। तो उसमें मैंने आपको बताया था कि उस मिशन का मिशन का आप नाम बताएंगे। उस मिशन के दो पार्ट है, स्वच्छ भारत मिशन, मिशन ग्रामीण उसका एक पार्ट था। उसमें मैंने बताया था कि ओडीएफ स्टेटस को मेंटेन करना होता है, ओडीएफ स्टेटस के बारे में बताया था, ठीक है, कैसे कैटेगरी मिलती है, सारी चीज़ें अच्छे से कवर है। जिसने वो क्लास करी है वो इसको कर लेगा। Construction of individual household latrine, so yes A is correct. Solid and liquid waste management, yes, second is also correct. Achieving 100% open defecation free status, ये बात मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ। इंडस्ट्रियल वेस्ट मैनेजमेंट वाली तो कोई बात ही नहीं है, ठीक है। तो इसमें क्या पूछा, इज नॉट अ फोकस बोला ना, तो एबीसी हट जाएगा, D is the correct answer, ठीक है। ये इसका फोकस नहीं है, ये चीज़ आपको पता होनी चाहिए। तो अभी हम लोगों ने ट्वेंटी क्वेश्चन कर लिए, किसके करे हमने, नाइन्टी डेज प्लानर के करे, ठीक है। उसमें एक बुकलेट में अराउंड, इस वाले बुकलेट में जो मैं करवा रहा हूँ पाँच सौ से ज़्यादा क्वेश्चन है, और अगर आप स्टैटिक पार्ट के जो बुकलेट जो और भी आपको मिलेंगे उसमें तो पता नहीं कितने ही क्वेश्चन है, ठीक है। जो सिलेबस आपका कंप्लीट भी नहीं है ना, वो आप क्वेश्चन देख के ही समझ के एक तो करना भी सीख जाओगे, प्लस सोल्यूशन पढ़ के आपको चीज़ें भी याद हो जाएगी, ठीक है। तो आप उस बुक को यूज़ कर सकते हो, नहीं भी यूज़ करोगे कोई बात नहीं, पर पढ़ना जरूरी है, कुछ ना कुछ सोर्स तो आपको बनाना ही है, आप जरूर बनाना, ठीक है। एग्जाम्स कब है? सत्रह नवंबर को है। मैं चाहता हूँ आप अपना पूरा उसमें पूरा एफर्ट लगा दो, ठीक है। अब एग्जाम को एग्जाम की तरह मत लो, हमेशा बोला जाता है कि एग्जाम को एग्जाम की तरह ही लेना चाहिए, लाइफ नहीं बनाना चाहिए, पर भाई अब मैं आपको कह रहा हूँ कि आप उसको एक सीधा वॉर सिचुएशन वाली समझो, कि डू और डाई वाली सिचुएशन समझो, भाई करना है तो करना है, नहीं होगा बाद में वो बात अलग है, ठीक है। कम से कम सेटिस्फेक्शन रह जाएगी कि वो दो महीने हमने बहुत अच्छे तरीके से पढ़ाई की, ठीक है। और ये जो दो महीने आप बहुत अच्छे तरीके से पढ़ाई करेंगे, फिर भी अगर बाई चांस आपका नहीं हुआ तो ये जो सेटिस्फेक्शन है ना आपको बहुत आगे तक ले जाएगी। इस चीज़ का मैं आपको दावा ठोक के कह रहा हूँ, ठीक है। बीपीएससी का एग्जाम है, पर उसके बाद यूपीएससी का भी एग्जाम है, ये मत भूलना। और उसमें जब जो सेल्फ बिलीव आता है ना, वो इन दो महीने से ही आपको आएगा कि हाँ आप पहले भी ये कर चुके हो तो आप बाद में भी ये चीज़ कर सकते हो, ठीक है। आप दो महीने पढ़ सकते हो, आप छः महीने पढ़ सकते हो, फिर आठ महीने भी पढ़ सकते हो।
जब वो आपके अंदर सेल्फ बिलीव आ जाएगा ना तो चीज़ें बहुत ज़्यादा आसान हो जाएगी। फिर अगर कोई कुछ बोलेगा भी ना, कुछ उल्टा या सीधा या कुछ मोटिवेशन देने की भी कोशिश करेगा या डिमोटिवेशन करने की कोशिश करेगा, कुछ फ़र्क नहीं पड़ेगा जब तक वो सेल्फ बिलीव नहीं आता आपके अंदर, ठीक है। जब वो सेल्फ बिलीव आ जाएगा तो सारी चीज़ें सॉर्ट आउट हो जाएगी। तो इसलिए ये चीज़ एग्जाम सिर्फ आपकी एग्जाम निकालने से ही रिलेटेड नहीं है। एग्जाम निकालोगे तो ऑब्वियसली बहुत ही अच्छा होने वाला है, नहीं भी निकालोगे और दो महीने में पूरी जी जान लगा दोगे ना तो वो भी बहुत ज़्यादा काम आने वाली है, क्योंकि आपको एग्जाम छोड़ के आप कहीं भाग नहीं रहे हो, अगले बार एग्जाम फिर दोगे, कुछ ना कुछ का आप निकालोगे, ठीक है। तो इसी नोट के साथ मैं आज की वीडियो को समअप करना चाहूँगा। नेक्स्ट वीडियो आपको क्या चाहिए थी मई वाली, उस पर बहुत अच्छा रिस्पॉन्स मिला बच्चों का, ठीक है। थैंक यू सो मच उसके लिए। मई की वीडियो चाहिए थी, एक दो दिन के अंदर आपको मिल जाएगी, ठीक है। और स्कीम से रिलेटेड जो वीडियो थी अर्बन डेवलपमेंट से रिलेटेड, वो भी मैं कर दूंगा, ठीक है। जिसने वीडियो को नहीं देखी वो जाकर देखेगा। इसी नोट के साथ मैं आज की वीडियो को समअप करना चाहूँगा। Signing off, thank you so much.